फटाफट से, फटाफट से, जल्दी से, जल्दी से बढ़ाइए यहाँ पर वॉचिंग। क्या हाल है सभी के भाई? अटेंडेंस ली जाए फटाफट से। तो हर्षवर्धन जी, दीपक वर्मा, दीपक वर्मा ये नीट चैनल से इधर से इस तरफ आ गए, सुबह तो आए नहीं थे यार दीपक तुम। सैयद मोहम्मद मुअज्जम, शिल्पी कुमारी, देवेंद्र कछा कछाने, ओके। तो फटाफट से, फटाफट से बढ़ाइए और हम स्टार्ट करेंगे हमारी Chemistry की quiz number one final countdown, जिसमें सिलेबस हमारा क्या है, Periodic table, chemical bonding, coordination compound और Transition Elements. तो फटाफट से स्टार्ट कीजिए मिथुन वर्मा जी, अरविंद जी, रितु केशरी जी। तो चलिए स्टार्ट करें। तो सबसे पहले जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं आप लोगों को बता देता हूं कि कोड क्या होगा। मेंटी डॉट कॉम पर जाइए और मेंटी डॉट कॉम पर जाकर आपको वेबसाइट पर हिट करना है कोड four eight five one three seven, four eight five one three seven, और फटाफट से ज्वाइन हो जाइए जल्दी से सभी लोग, four eight five one three seven. Rizwan Alam ji बिल्कुल बिल्कुल बढ़िया है बेटा, आप सुनाएं। अरविंद मनवलन जी, मिथुन वर्मा, चलिए तो स्टार्ट किया जाए फिर क्विज। फटाफट से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए जितने लोग ज्वाइन हो चुके हैं ताकि मैं स्टार्ट कर सकूं। जल्दी से स्टार्ट करें हमारा आज का क्विज Chemistry का। सैयद मोहम्मद जी, मेरा नाम कैली कृष्णा है, मेरे नाम से ज्यादा यहां पर काम याद रखिए। बिल्कुल हम मिलते रहेंगे आने वाले टाइम में। विमल सिंह जी, इनऑर्गेनिक Chemistry जितने हो सके उतने क्वेश्चंस देखिए, क्योंकि इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक Chemistry का जो सिलेबस है वो कंसाइज है, यानी उसके बाहर एक इमेजिनेशन से कोई क्वेश्चन नहीं बनाया जा सकता है ना। तो आप इनऑर्गेनिक Chemistry के जितने ज्यादा क्वेश्चन अटेंड करोगे उतना सही रहेगा। चलिए रिजवान जी, आपका नाम रहबर, चलिए जो दिखेगा वही तो हम बोलेंगे। आदेश सिन्हा, शायद आदेश सिन्हा प्रोबेबली मेरे स्टूडेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करें हम हमारा मेंटी डॉट कॉम का क्विज four eight five one three seven. तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से। चलिए आपके सामने पहला क्वेश्चन आ चुका है, टाइम स्टार्ट हो चुका है, आप लोगों को 40 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है। फटाफट इस क्वेश्चन पर जाइए और कोशिश कीजिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। अरे नयन जी, फिजिक्स के लेक्चर का फिजिक्स वाले सर या उनसे पूछिए यार, मेरे साथ एक प्रॉब्लम है, मैं अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन रखता हूं बस, और दुनियादारी से मतलब नहीं है। तो यहां पर आंसर कमेंट बॉक्स में भले प्लेस ना करें, यहां मेंटी डॉट कॉम पर जरूर आंसर प्लेस करें। दोनों को पैरेलल चलाएं, फोन को और मेंटी डॉट कॉम को।
जल्दी से थ्री टू वन और स्टार्ट हो गया, टाइम्स अप। तो आंसर मैक्सिमम लोगों ने दिया है थ्री, और थ्री जो आंसर उनका इनकरेक्ट है, और सेकंड वाला आंसर जो है वो क्या है, करेक्ट है। तो देखिए सेकंड वाला आंसर किस तरह से लोगों का आ रहा है। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो देखें फटाफट से आगे कौन निकल चुका है अभी, तो मिथुन वर्मा जी आगे निकल रहे हैं और अरविंद मनवलन जी की गाड़ी थोड़ी सी पीछे रह गई और मिथुन वर्मा जी हमारे अभी तक के टॉपर हैं। चलिए तो आगे चले, तो यहां पर हमको बात करनी है कि ये क्वेश्चन का आंसर कैसे आएगा। तो देखिए अगर हम यहां से बात करें तो पहला क्वेश्चन क्या था हमारा, क्वेश्चन में हमको दिया गया है which species among XeF4, SiF4, SF4 will have the same shape similar to sulphate ion. किसके सिमिलर? सल्फेट आयन के सिमिलर। तो अगर आप यहां से बात करेंगे बेटा तो सल्फेट आयन तो बहुत फेमस आयन है, और उसके बारे में मैं बात करूं तो सल्फेट आयन क्या होगा, S double bond O, double bond O, O negative and O negative, that is SO4 minus two, ये मेरा सल्फेट आयन होगा। अब अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सल्फर से एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, चार सिग्मा और लोन पेयर एक भी नहीं बचा, तो S का मेरा क्या होगा, S का मेरा होगा sp3 hybridization. I hope सबको क्लियर है, sp3 hybridization. Sonu Jha ji क्या बात है, सोनू झा जी से अभी मेरी जस्ट दो मिनट पहले बात हुई थी सेशन चालू होने के पहले, और यहाँ पहुंच चुके हैं। चलिए तो sp3 hybridization होगा। अब इनमें से अगर आप देखोगे तो आपके पास क्या क्या है, XeF4 है, SiF4 और SF4 है। तो XeF4 को अगर आप देखोगे नोबल गैस है तो इसके आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, आठ, और फ्लोरीन ने अगर यहां पर बना लिया तो आप क्लियरली बता सकते हैं एक दो तीन चार पांच छह, तो इसकी हाइब्रिडाइजेशन तो क्या जाने वाली, sp3d2 है ना, X sp3d2। इसी तरह से अगर आप SiF4 की बात करें, SiF4 की बात करें तो SiF4 में सिलिकॉन है, आउटरमोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो ये क्या जाएगा SiF4, ये जाएगा आपका sp3। क्लियर है? अब आप देख सकते हैं यहां से SiF4 किसके बराबर आ रहा है, sp3 के, और वही कौन है, सल्फेट आयन। तो SiF4 तो एक हमारा होगा, SiF4 यहां पर है और SiF4 यहां पर है। अब हमको बस चेक करना है SF4 के लिए। तो अगर मैं SF4 के लिए देखूंगा तो सल्फर एक दो तीन चार पांच छह आउटरमोस्ट शेल में, फ्लोरीन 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 फ्लोरीन, चार फ्लोरीन हो गए। तो अगर आप यहां से देखें सिग्मा सिग्मा और दो सिग्मा काउंट हो गए। अगर आप यहां से देखें तो एक दो सिग्मा हुआ और एक और है बस यहां पर। तो यहां से आप क्लियर देख सकते हैं कि इनका आपके पास हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, सेम नहीं आएगा। हुआ तो SF4 की बात कर रहा हूं मैं, sulphur fluorine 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 fluorine. तो आपके पास आंसर कौन सा जाना चाहिए, सेकंड वाला आंसर, केवल SiF4 का ही हाइब्रिडाइजेशन सेम होगा, किससे, सल्फेट आयन से। क्लियर है? चलिए बिल्कुल दीपक वर्मा जी बहुत बढ़िया, देवेंद्र जी अगली बार से ध्यान रखिए। देखिए संयम ही सफलता की चाबी है। हमको ज्ञान सारा है, लेकिन अगर हम संयम नहीं रखेंगे, जैसे अभी Corona Virus का टाइम चल रहा है तो संयम रखने के लिए हमारे प्रधानमंत्री भी हमसे बोल रहे हैं, अगर हम संयम नहीं रखेंगे तो हमको आती हुई चीज में भी गलती कर देंगे। आई होप देवेंद्र जी आप आगे ध्यान रखेंगे। चलिए देखते हैं मैथमेटिक्स कॉन्सेप्ट जी, आपने मेंटी में ध्यान रखो कि जो आपने डाला है कोड अगर वो सही है तो आपका आंसर काउंट हुआ होगा। चलो आगे चलते हैं। तो नेक्स्ट आपके पास है, अगला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, देखिए फटाफट से अगला क्वेश्चन आ चुका है। In which set of molecules all the species are paramagnetic. Question में स्कोप लगाएं कि क्वेश्चन मुझे किस तरफ जाने के लिए बोल रहा है। विशाल गुप्ता जी कोड ऊपर लिखा हुआ है 485137, 485137। आंसर आने लग गया है लोगों का। यहां पर किसी का आंसर आया है ए, हर्ष शाह जी का, B two O two N two यानी, और किसका आंसर आया है भाई? हाँ जी mister Chopra ji, molecular orbital theory से सॉल्व होगा और टाइम्स अप। तो देखें फटाफट से किस किन लोगों के आंसर गए हैं। तो यहां पर आपके पास फोर्थ जो करेक्ट आंसर है वो 8 लोगों ने लगाया है और अभी भी गलत लोगों की जो यहां पर तादाद है वो ज्यादा है। तो कोशिश कीजिए आराम से। मैं जानता हूं कि यहां पर मैंने आप लोगों के लिए टाइम कम सेट किया है, लेकिन टाइम कम सेट होगा तभी तो भाई हम आगे जाकर चैलेंजिंग चीजों को कर पाएंगे, है ना। चलो तो देवेंद्र कछाने जी इस बार सही। चलिए देखते हैं। तो आपके पास अगर आप बात करें, क्वेश्चन पर चलें फिर से, तो क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, in which set of molecules all the species are paramagnetic. मैं इसके ऊपर ज्यादा टाइम खर्च नहीं करूंगा, सिंपल क्वेश्चन है कंपैरेटिवली। मैं फटाफट से एमओटी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने का जो तरीका था उसे एक बार बता ही देता हूं। तो एमओटी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब आप लोगों ने पढ़ा होगा या आप लोगों को पढ़ाया गया होगा तो आप लोगों ने यहां पर देखा होगा कि एमओटी के दो अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थे। 14 इलेक्ट्रॉन्स के लिए कुछ और था और 16 इलेक्ट्रॉन्स से कुछ और था, है ना। यानी ऑक्सीजन, फ्लोरीन और नोबल गैसेस के लिए कुछ और था और नाइट्रोजन तक कुछ और था। तो अब देखिए अगर मैं यहां से बात करूं अप टू N2, N2 का मतलब 14 इलेक्ट्रॉन स्पीशीज के लिए क्या था, sigma 1s, sigma star 1s, sigma 2s, sigma star 2s। अब इसमें क्या होगा, pi two p x is equals to pi two p y और sigma two p z pi two p x anti bonding star is equals to pi two p Y anti bonding star और at last sigma star two p z and so on. ये आपकी थी, क्लियर है? तो जो भी 14 इलेक्ट्रॉन की स्पीशी है, ठीक है, 14 या 15 इलेक्ट्रॉन की स्पीशी है 15 इलेक्ट्रॉन तक, उस पर आप कौन सी वाली लगाएंगे? ये वाली। और इसके ऊपर वाली में क्या चेंज है? इसके ऊपर वाली में यानी 16 इलेक्ट्रॉन स्पीशीज के अंदर कुछ भी ज्यादा बड़ा चेंज नहीं है, बस यहां पर चेंज देखेगा। देखिए मैं इसको इंडिकेट कर रहा हूं, सिग्मा स्टार टू एस और पाई टू पी एक्स यहां पर, सिग्मा टू पी जेड और pi two p x pi two p y अपनी जगह बदल लेते हैं, ठीक है। तो यहां से अगर आप देखो आदर्श मौर्य जी, मात्र दो क्वेश्चन हुए हैं बेटा अभी, तो इसका आपके पास पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सेम, बस ये चेंज हो जाएगा, यानी सब कुछ सेम आ जाएगा आपका sigma star two s, sigma star two s, then आएगा आपका सिग्मा टू पी जेड और pi two p x is equals to pi two p y and so on. Clear है? किन किन लोगों का आंसर करेक्ट आया फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताइए। मिथुन वर्मा जी, हाँ 27 क्वेश्चन और दो हुए हैं। अरे यार रात बाकी बात बाकी, मैं भी निशाचर आप भी निशाचर, रात भर जगेंगे जब तक क्वेश्चन ना हो जाए, है ना। बस आप लोग सपोर्ट में रहने चाहिए। वैसे भी अभी लॉकडाउन हो चुका है, बाहर जाके क्या करोगे, सॉल्व करो। यहाँ पर आपको बहुत बड़ी बात बताता हूँ, हो सकता है आप लोगों ने पढ़ भी रखा हो, लेकिन ये वो बिल्कुल करेक्ट टाइम है वो बात बताने के लिए। तो बात ये है कि जब आपके पास इसाक न्यूटन को सब लोग जानते होंगे, यूरोप के अंदर भी इसी तरह से प्लाग महामारी फैली थी, उस टाइम पर लॉकडाउन हो गया था यूरोप में, और इसाक न्यूटन जो थे वो घर में बैठ गए थे, घर में बैठ गए थे, यानी कहीं बाहर नहीं जा पा रहे थे। तो घर में बैठते हुए भी उन्होंने क्या किया, अगर आप घर में बैठे थे तो उसने उस टाइम पर न्यूटन लॉ ऑफ मोशन कई सारे लॉज दिए, ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में बताया। तो घर में रहकर उसने प्रोडक्टिव काम किया है ना। तो घर में आप अगर अभी हो तो प्रोडक्टिव काम की तरफ ज़्यादा ध्यान लगाएं, डिस्पाइट इसके कि आपको ये वायरस अटैक करेगा या ना करेगा, ठीक है। हाँ जी, घर पर हो तो उसका फ़ायदा उठाओ। चलिए तो नेक्स्ट चीज़ पर चलते हैं। हाँ दीपक वर्मा जी रिसर्च कर डाली थी यार घर पर बैठे बैठे, तो इतना बड़ा मोटिवेशन है आपके सामने, बिल्कुल। चलिए तो आगे चलते हैं। तो यहां से आपका आंसर जो आना चाहिए वो आना चाहिए that is fourth one. I hope आप लोगों को इसका सॉल्यूशन निकालना आता है। चलिए आगे चले, सिंपल क्वेश्चन था कंपैरेटिवली। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है आप लोगों के सामने, ये ध्यान दीजिए। चलिए एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट बेटा, लगता है यहां पर मुझे कुछ टेक्निकल एरर आ रहा है, एक बार मैं देख लेता हूं इसे।
एक मिनट, चलिए, तो थोड़ा सा टेक्निकल एरर आ गया था, वो आता ही है यार। नवनीत भैया को बुला लिया, बिल्कुल नवनीत भैया ने आके सॉल्व किया है, आपके फेमस नवनीत भैया। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, मिथुन वर्मा जी सबसे आगे निकल चुके हैं, अरविंद मनवलन सेकंड रैंक पर आ चुके हैं। तो चलिए आगे चलें, तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन आ चुका है। जिन जिन लोगों ने अभी तक मेंटी में लॉगिन नहीं किया है, कोड ऊपर दिख रहा है, जल्दी से कीजिए। चलिए, तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है resonance is possible in, simple question है यार, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ऑर्गेनिक प्लस इनऑर्गेनिक मिक्स का। आस्था अग्रवाल जी कुछ नहीं, जैसे रोड पर चलते हैं तो थोड़े से ब्रेकर आते हैं, तो अच्छे रास्ते पर हमेशा ब्रेकर आते हैं, तो एक ब्रेकर आया था। मनीष मंडल जी 50 प्लस स्कोर करने के लिए तो हम ये मेहनत कर रहे हैं, वीडियोस को देखते रहिए, यहाँ पर पार्टिसिपेशन बढ़ाते रहिए, बिल्कुल स्कोर होगा। आंसर आ गया लोगों का 1, बिल्कुल यार बहुत सिंपल क्वेश्चन है। तो फटाफट से टाइम वोट सबने कर दिया है, तो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए ऑब्वियसली ये तो जैसे केबीसी के अंदर ऑडियंस पोल होता है बिल्कुल वैसा आंसर आया, एक पर बहुत ज्यादा आ गया, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन था। तो अब स्टार्ट करें हमारा काम, ज्यादा मैं बताऊंगा नहीं इसके बारे में। तो आपके पास यहां पर क्या है, अनिलीन के बारे में बात की जाए, अनिलीन आपका क्या है, अनिलीन ऑर्गेनिक Chemistry में पढ़ते हो, एक वीक बेस होता है, यहां पर लगा हुआ है NH2। तो लोन पेयर जो होता है इसका, ये कॉन्जुगेशन में है फिनाइल रिंग के पाई बॉन्ड्स के साथ। कैसे, सिग्मा की दूरी है ना, तो lone pair sigma pi sigma pi, तो ये रेजोनेंस में है। क्लियर हुआ? अमित कुमार पटना जी प्रणाम प्रणाम। बाकी H2O, CH4, NH3 में आपके जो कॉन्जुगेशन यानी लोन पेयर या पाई बॉन्ड सिग्मा की दूरी पर नहीं है, तो उन सभी में रेजोनेंस नहीं होगा। तो बहुत बढ़िया, मैक्सिमम लोगों का यही आंसर आया है। चलिए आगे चलते हैं।
तो 29 लोगों का आंसर आ गया था वापस से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। चलो अरविंद मनावलन जी आए थे, ये तो हमने देख लिया था। बहुत बढ़िया, अरविंद मनावलन आगे बढ़ चुके हैं, अरविंद मनावलन आगे बढ़ चुके हैं। चलो तो आगे अगला क्वेश्चन फटाफट से, मुक्केबाजी हो जाए यहां पर क्वेश्चन से। Which of the following pair of compound exist, ये तो थोड़ा अलग क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में मैक्सिमम लोग कंफ्यूज भी रहते हैं। इनमें से कौन से कंपाउंड एग्जिस्ट करते हैं, करते हैं, ध्यान दीजिएगा। कंपाउंड्स पर आपको फोकस करना है। S F four, S C L four, P F five, B I F five, S F four, S H four, N C L five and B I C L five. बेटा organic next to next Menti में आएगा आपके पास, यानी इसके बाद नेक्स्ट मेंटी होगा, उसके बाद मैं ऑर्गेनिक स्टार्ट कर दूंगा। मैथमेटिक्स कॉन्सेप्ट सोनू झा आपके लिए बोल रहा हूं ये। रिया बलिया जी का आंसर आ चुका है। चलिए देखें तो यहां पर आपका करेक्ट आंसर कौन सा है, फोर्थ, और ये बराबर है गलत वाले आंसर्स के। दस लोगों ने गलत आंसर दिया और दस लोगों ने सही आंसर दिया है, है ना। चलो तो आगे बात करें कि भाई फोर्थ आंसर आपके पास किस तरह से आया, और फोर्थ आंसर चलो करेक्ट करें इसको। जिन जिन लोगों का आंसर आया है फोर्थ, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Which of the following pair of compound exist, तो देखो इसमें कंफ्यूजन होता है बहुत ज्यादा समझने में, तो मैं पॉइंट बाय पॉइंट समझाता हूं ताकि आप लोगों के सदा दिमाग में बैठ जाए। पहली बात मैं यहां पर कर रहा हूं कि अगर आपके पास कोई भी एलिमेंट सेकंड पीरियड तक का है, सेकंड पीरियड तक का, मैं पॉइंट बाय पॉइंट बात करूंगा और इसको अभी सॉल्व कर लोगे तुम लोग। सेकंड पीरियड तक का है, जैसे हो गया भाई आपका boron, carbon, nitrogen, oxygen and fluorine, ठीक है। सेकंड पीरियड का अगर कोई एलिमेंट है तो वो कभी भी ऑक्टेट रूल का वायलेशन नहीं करता, क्योंकि इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं है। जैसे अगर मैं यहां से बात करूं तो नाइट्रोजन के आउटरमोस्ट शेल में एक, दो, तीन, चार, पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये ज्यादा से ज्यादा क्या बनाएगा, तीन बॉन्ड्स बनाएगा, एन एच थ्री या एन एफ थ्री, इस तरह से एन एच थ्री बना लेगा या एन एफ थ्री बना लेगा। लेकिन अगर मैं बात करूं इसी के बंधु फास्फोरस की, तो फास्फोरस के पास एक, दो, तीन, चार, पांच इलेक्ट्रॉन्स है आउटरमोस्ट, लेकिन ये कौन से पीरियड का है, थर्ड पीरियड। थर्ड पीरियड से जितने भी एलिमेंट्स हैं वो ऑक्टेट रूल का वायलेशन कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास एक वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है। साबिर मौला जी अगर आप अभी ज्वाइन हुए हैं तो चलिए रेस में आ जाइए। तो यहां पर ये कितने इलेक्ट्रॉन्स कितने बॉन्ड्स तक बना सकता है, पांच बॉन्ड्स तक, यानी ये पी एफ फाइव बन सकता है। एन एफ फाइव कभी भी नहीं होगा, पी एफ फाइव होगा, पी सी एल फाइव हो सकता है लेकिन एन सी एल फाइव नहीं हो सकता। क्लियर है सबको? पहली बात। दूसरी बात आपको क्या है जो मैं बताने जा रहा हूं कि फ्लोरीन अगर किसी से जुड़ा हुआ है तो आप जानते हैं फ्लोरीन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है पूरी Periodic Table का। अगर बोला जाए तो ये दादा है पूरी Periodic Table का, है ना। तो जो अपने आउटरमोस्ट शेल में जितने भी इलेक्ट्रॉन्स रखता है उन सभी से ये पार्टिसिपेट करवा सकता है, ठीक है, याद रखिए थर्ड पीरियड से। तो जैसे आपके पास अगर बिस्मथ है ठीक है, बिस्मथ है। अब बिस्मथ के बारे में आपको एक चीज बता दूं कि बिस्मथ कहां पर होता है? न्यूजीलैंड, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया सब बिकाऊ, यानी nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony and bismuth at last. और बिस्मथ के लिए खास बात क्या है कि बिस्मथ के ऊपर लगता है क्या? Inert pair effect. अरे बाबू, इनर्ट पेयर इफेक्ट का मतलब क्या कि नाइट्रोजन वाले तो सभी तो सभी वो क्या है आपके पास प्लस फाइव में है। नाइट्रोजन वाले सब किस में जा सकते हैं? प्लस फाइव में जा सकते हैं, लेकिन बिस्मथ बाबू किस में जाएगा? प्लस थ्री में जाएगा। इनर्ट पेयर इफेक्ट सबने पढ़ा होगा, ठीक है। Thank you Shwetabh Singh ji, बस आप लोगों का साथ बना रहे तो इसी तरीके से चलता रहेगी गाड़ी। तो प्लस थ्री में अगर ये रहता है इनर्ट पेयर इफेक्ट, तो देखिए प्लस थ्री स्टेबल है, स्टेबल है यानी बिस्मथ प्लस थ्री के बाहर आसानी से नहीं जाएगा, लेकिन फ्लोरीन पूरी Periodic Table का क्या है? दादा है। बिस्मथ के आउटरमोस्ट शेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं, और वो केवल किसको पार्ट, कितनों को पार्टिसिपेट करवाता है? तीन को। लेकिन F5 ऐसा है जो सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स को आउटरमोस्ट शेल वालों को पार्टिसिपेट करवा लेगा, यानी BiF5 exist करेगा, BiCl5 exist नहीं करेगा, BiBr5 exist नहीं करेगा और Bi iodine 5 exist नहीं करेगा। समझ में आ गई बात? तो BF5 exist करेगा, यानी BiF5 exist कर सकता है, कर सकता है, PF5 exist कर सकता है, कर सकता है, SF4 exist कर सकता है, कर सकता है, SCl4, SCl4 और देखो यहां पर NCl5 exist नहीं करेगा, नहीं करेगा ना। क्लियर हुई बात? तो आप देख सकते हैं कि आपके पास पूरा पूरा यहां पर कौन है, ए और सी इसका आंसर जाएगा, क्योंकि इसमें SF4, SCl4 दोनों आपके पास एग्जिस्ट करते हैं, करते हैं, और PF5 और BiF5 भी दोनों एग्जिस्ट करते हैं। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा बेटा इसमें? फोर्थ। पूरी की पूरी ये चीज तो मैं यहाँ इतने से क्वेश्चन में नहीं पढ़ा सकता, लेकिन I hope आप लोगों को मैंने अभी जितना बताया वो तो क्लियर होगा। जब भी किसी की एग्जिस्टेंस या नॉन एग्जिस्टेंस की बात आए तो इन पॉइंट्स को दिमाग में रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखें विनर कौन है अभी तक का। चलिए, अरे विनर दो बार क्लिक हो गया, विनर निकल चुका है, तो विनर नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, कोई बात नहीं। क्वेश्चन आपके सामने, the ratio of sigma to pi bonds on in mesitylene is, mesitylene is, फटाफट से सॉल्व कीजिए, मैं वेट कर रहा हूं यहां पर।
मेसिटिलीन पता तो है लोगों को क्या होता है, ऑर्गेनिक Chemistry में पढ़ा होगा मेसिटिलीन के बारे में। समीर राय जी बेटा थोड़ा रात का टाइम है, मैं समझता हूँ, हो सकता है आप नींद में हो। बेटा मैं यहाँ पर पढ़ा नहीं रहा हूँ, मैं यहाँ पर क्विज सॉल्व करवा रहा हूँ, तो क्विज में क्वेश्चंस आएंगे ना केवल, ठीक है, तो मिक्स क्वेश्चंस होंगे। चलो टाइम अप हो गया है और यहाँ पर करेक्ट आंसर जो है एट लोगों ने दिया है और गलत आंसर, गलत देने वाले आंसर बहुत है यार यहाँ पर। मेसिटिलीन का फॉर्मूला क्या है सैयद मोहम्मद जी, ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि हम हम टोल्यून को जानते हैं, हम जाइलिन को जानते हैं, हम मेसिटिलीन को नहीं जानते, इसीलिए लिया है। दीपक वर्मा जी कहीं सुना ही नहीं है तो मैं सुनाता हूँ ना अभी यार। तो देखो करेक्ट आंसर आया आठ लोगों का, आठ लोगों का। तो चलो देखें भैया हमारा टॉपर कौन रहा है अभी तक, देखें देखें देखें, आगे निकल रही है गाड़ी किसकी, अरविंद राज की। क्या बात है, इस बार राज बहुत आगे निकल गया है, नाम तो सुना ही होगा। मैथमेटिक्स कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया, one three five tri methyl benzene. Next चले तो आपके पास सॉल्व कर देता हूं मैं इस क्वेश्चन को फटाफट से। तो देखिए भाई मित्रों, इस तरफ ध्यान दिया जाए, ratio of sigma to pi bond of mesitylene, आप लोगों ने पढ़ा होगा, इसको तो आप बोलते हैं टोलुइन। अगर मैंने यहां पर लगा दिया सी एच थ्री, यार नाम याद रखने बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ऑर्गेनिक में। देवेंद्र जी मालूम था पर क्वेश्चन के टाइम नहीं याद आया, वही तो ट्रिक है, वही तो दिमाग पर काबू पाना है। तो सी एच थ्री ये तो क्या हो गया आपका टोलुइन। यहां पर अगर आपने लगा दिया C H three C H three, दो सी एच थ्री अगर हो गए तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ऑर्थोजाइलिन। दो सी एच थ्री आने पर आपके पास क्या हो जाएगा, ऑर्थोजाइलिन। और अगर तीन सी एच थ्री आ जाते हैं एक दूसरे के मेटा पर, ये तीन सी एच थ्री आ गए, तो इसका नाम होता है आपका मेसिटिलीन। ऑर्गेनिक Chemistry के कार्बोनिल कंपाउंड नाम के चैप्टर में आप इससे इंट्रोड्यूस होते हैं। एल्डोल रिएक्शन है इसके ऊपर बहुत फेमस, ठीक है। तो यहां पर आपके पास एक छोड़कर एक पाई बॉन्ड, और I hope आप लोग काउंट कर सकते हैं। तो आंसर आपका कितना जाएगा, टू सिग्मा टू पाई का रेशियो, सिग्मा अपॉन पाई आपको निकालना है, ठीक है। चलो आगे चलें तो टॉपर कौन रहे थे अभी हमारे, राज रहे थे टॉपर। चलिए तो next question, the correct order of bond angles. काफी लोग फंसते हैं इस क्वेश्चन में, काफी लोग फंसते हैं। जल्दी से देखिए, जल्दी से फटाफट से मार्क कीजिए, उन्नीस सेकंड्स बचे हैं, फटाफट से। अभी भी पूरे लोगों का आंसर नहीं आया है, अभी भी पूरे लोगों का आंसर नहीं आया है, जल्दी से आ जाइए।
Three two one, time up. देखें इस बार तो आई होप यार करेक्ट लोगों ने आंसर अभी भी कम दिया है, और कितने गलत हो तुम जीवन में। दस लोग जो हैं उन्होंने करेक्ट आंसर दिया है और अभी भी गलत आंसर देने वाले टॉप पर हैं। भगवान, कब मेरा देश सुधरेगा? चलो खैर, कोशिश हमारी अभी भी जारी है कि भाई देश को सुधार सके। तो देखिए कौन आगे निकला अभी तक, फटाफट से देखें तो आगे गाड़ी जा चुकी है अभी तक तो राज की दिख रही है, और फाइनली राज ही अभी तक आगे है, और अचानक से ये सेंटीपीड आगे आ चुका है रेंगता हुआ। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा यहां पर कन्वर्जन देखने को मिल रहा है। चलिए तो स्टार्ट करें। डॉली कुमारी जी बेटा अगर आप हमारे लिए बोल रहे हो तो बेटा आप हमारे लिए बोलने के लिए अभी काफ़ी छोटे हैं और शायद आपको तुम करके ही अपने टीचर से बात करने का सिखाया गया है और वही आप यहाँ पर कर रही हैं। बहुत अच्छे संस्कार है बेटा। चलिए आगे स्टार्ट करें तो इसको सॉल्व कर देता हूं मैं फटाफट से ताकि आगे बढ़ा जाए, क्योंकि क्या होता है सक्सेसफुल होने के लिए सारी चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं। ये जो सिखाते हैं ना कि भाई अपने बड़ों से किस तरह से बात की जाए, ये एक्चुअल में सीखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है। तो the correct order of bond angles in H two S, N H three, B F three और S I H four, S I H four कैसे होगा? तो देखो सीधी सी बात है, पहली बात मैं बता रहा हूँ कि आपके पास यहाँ पर H2S है, NH3 है, BF3 और SiH4 है। तो BF3 को अगर आप देखोगे बाबू तो BF3 तो आपका ये हो गया, हो गया, ठीक है। BF3 अगर ये हो चुका है तो आपको पता है कि यहाँ पर बोरॉन का हाइब्रिडाइजेशन कितना है, sp2, यानी बॉन्ड एंगल कितना गया होगा 120 डिग्री, ठीक है। बॉन्ड एंगल कितना गया होगा 120 डिग्री। अब अगली बात करें, BF3 के बाद आपके पास क्या है, NH3, H2S, SiH4। तो मैं जा रहा हूं नेक्स्ट SiH4 के पास। सिलिकॉन के आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, चार, ठीक है, चार इलेक्ट्रॉन। अब चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, चार के साथ बॉन्ड बना लिया तो ये कैसा गया sp3। sp3 होने का मतलब ये कितना हो गया 109 डिग्री 28 मिनट्स, बॉन्ड एंगल कम हुआ है, यानी सबसे ज्यादा कौन जाना चाहिए BF3, then कौन जाना चाहिए sp3। अरे सबीर मौला जी इस तरफ ध्यान दीजिए, किसी को ब्लॉक करने से या किसी को लाने से कुछ नहीं होगा, आपकी अपनी आत्मीय शांति होनी चाहिए। तुम खुद सोचो, केमिस्ट्री के अंदर तुम्हारा जो लास्ट का ग्रुप है उसको आप बोलते हो नोबल गैसेस, है ना। नोबल गैसेस क्यों है? क्योंकि वो रिएक्ट नहीं करते छोटी मोटी बात पे, और हर कोई अगर जो रिएक्ट कर जाएगा वो नोबल नहीं कहलाएगा। तो रिएक्ट ना करें इतना ज़्यादा, तभी हम बनेंगे नोबल। ये हमको Periodic Table सिखाती है। हाँ चलिए, तो ये 109 डिग्री 28 मिनट आगे बढ़े क्वेश्चन पर। H2S, H2S एक लोन पेयर रहेगा इसके पास और हाइड्रोजन हाइड्रोजन ये बन गए, और लोन पेयर जितने बढ़ते जाएंगे, लोन पेयर जितने बढ़ते जाएंगे उतना ज़्यादा आपके पास क्या आता जाएगा, रिपल्शन, और बॉन्ड एंगल छोटा आता जाएगा। यानी बॉन्ड एंगल Inversely proportional to lone pair, यहां से मैं बोल सकता हूं जैसे जैसे लोन पेयर बढ़ेंगे बॉन्ड एंगल कम होता जाएगा। बहुत अच्छी बात, ठीक है। तो इस पर लोन पेयर एक है और आपके पास है दो लोन पेयर है और आपके पास है NH3, इसके पास केवल कितना लोन पेयर है, एक लोन पेयर है। तो H2S और NH3 में बॉन्ड एंगल किसका ज्यादा होगा, बॉन्ड एंगल ज्यादा होगा हमारे NH3 का। क्लियर है? तो आई होप आप लोगों का आंसर आ गया होगा। यहाँ पर BF3 मैं फिर से लिख देता हूं 120 डिग्री, यहाँ पर आपके पास गया था 109 डिग्री 28 मिनट्स, यहाँ पर आपके पास वन लोन पेयर था और यहाँ पर आपके पास टू लोन पेयर्स थे। ठीक है, हाँ चलो अब लोगों ने अपने यहाँ पर एलिमेंट्स के तौर पर नाम रखने चालू कर दिए। कोई बोल रहा है मैं रेडॉन हूँ, कोई बोल रहा है मैं आदर्श हूँ। अरे भाई इस तरफ ध्यान दे लो, तुम लोगों से बस हल्की सी बात छेड़ूंगा तुम लोग मुझे उल्टा डेविएट कर देते हो यार। चलो तो बात करते हैं आगे, क्वेश्चन पर चलें, हमारा तो काम क्वेश्चन का है। तो अभी तक हमारे राज और डॉक्टर सेंटीपीड दिख रहे हैं, शिवाजी हमारे देखते हैं अगले क्वेश्चन में आगे आ पाते हैं नहीं आ पाते, और अरविंद जी जो हमारे पहले के स्टार थे वो पीछे हो चुके हैं। चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें, आपके सामने आने वाला है next question. Given electronic configuration of four elements as 1s2, 1s2, 2s2, 2p2, 1s2, 2s2, 2p5, 1s2, 2s2, 2p6, which of them is are capable of forming ionic as well as covalent bonds? Simple question है बेटा, मुझे लगता है कि आप लोग कर पाएंगे क्वेश्चन आराम से, मैक्सिमम लोग इसका करेक्ट आंसर देंगे क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसा है यार, सिंपल सा है। कोड क्या है? 485137 कोड है बेटा, 485137 कोड है। आंसर आ गया लोगों का और यहाँ पर करेक्ट। अरे यार इस बार भी गलत आंसर मैक्सिमम लोगों ने दिया है। हे भगवान, हे भगवान, हे भगवान, इसे सिंपल सिंपल क्वेश्चंस का गलत आंसर मत दो यार, मैं डीमोरलाइज हो जाऊंगा। मैं खुद हमेशा मोटिवेटेड रहता हूँ, लेकिन तुम्हारे आंसर देखकर डीमोरलाइज हो रहा हूँ यार। ठंडी दिमाग से फोकस करो, स्पीड प्लस एक्यूरेसी मुझे चाहिए। तो आंसर जा रहा है लोगों का, 10 लोगों का आंसर करेक्ट गया है इसके हिसाब से 3। चलिए आगे देखें कौन आगे पहुंच चुका है, देखें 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 कौन गया है, फटाफट से बताइए यहाँ पर रिजल्ट। तो राज की गाड़ी आगे बढ़ी है, डॉक्टर सेंटीपेड और 2240 लास्ट के जो लोग हैं वो आगे ऊपर रैंकिंग उठेगी। राज फास्टेस्ट था, क्या बात है। और डॉक्टर सेंटीपेड और देवेंद्र और अरविंद जी काफी नीचे चले गए, शिवा काफी नीचे चले गए और मोटिवेशनल ए वन मिस्टर होला और शिवा ये ऊपर है। मिस्टर होला से मुझे याद आ रहा है कि ये लड़का जो है ये बीबी की वाइन्स बहुत ज्यादा देखता है। हाँ मिस्टर होला एक कैरेक्टर है वहां पर।
सुमित राणा जी एक्यूरेसी अच्छी है पर स्पीड नहीं। बेटा दोनों सही होना चाहिए JEE Mains में। एडवांस में तो एक्यूरेसी चाहिए लेकिन मेंस में स्पीड और एक्यूरेसी दोनों चाहिए बच्चा। चलो आगे चलते हैं। तो बात करें अब इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन की प्रथा अनुसार। तो देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है आपको, given electronic configuration of four elements as one s two. One s two electronic configuration किसकी होती है? वन एस टू होती है भाई हीलियम की, ठीक है। और कौन है आपके पास? One s two, two s two, two p two. One s two, two s two, two p two किसकी होती है? कार्बन की। अगला है हमारे पास one s two, two s two, two p five. कौन चला गया भैया? Fluorine. One s two, two s two, two p five कौन गया? फ्लोरीन। और लास्ट कौन है? One s two, two s two, two p six. One s two, two s two, two p six कौन जाएगा? जो कभी रिएक्ट नहीं करता दूसरों की बातों पर, नोबल गैस यानी नियॉन गया। तो अब आप सोचिए उसने क्या बोला है कि वो आयनिक भी बनाए और वो कोवलेंट भी बनाए। तो आयनिक और कोवलेंट दोनों बनाने वाला कौन है भैया? हमारा फ्लोरीन बाबू, है ना। फ्लोरीन बाबू हुआ यानी अकेला कौन? थर्ड। थर्ड वाला आपका क्या होगा? करेक्ट होगा। क्लियर है सबको? जिन जिन लोगों का आंसर गलत गया, भले आंसर गलत जा रहा है लेकिन सीखना सही है। भविष्य में अगर इस तरह का क्वेश्चन आया तो मेरा नाम डूबोना मत, नाम रोशन नहीं करना, ठीक है। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कौन टॉप कर गया था? राज टॉप कर गया था, डॉक्टर सेंटीपीड पीछे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, फास्टन योर सीट बेल्ट फटाफट से। और देखिए अगले क्वेश्चन को, the molecule exhibiting maximum number of non bonding electron lone pairs around the central atom. Simple question है यार, हो जाना चाहिए। देखें कितने लोग इसको देखते हैं। मोटिवेशनल एवन जी टाइम कम मिलता है, क्वेश्चन पढ़ने में टाइम निकल जाता है। बेटा मैं हमेशा कभी भी आपके लिए सिंपल चीज़ कभी नहीं लाऊंगा। क्वेश्चन सिंपल रहेगा तो टाइम आपके पास कम रहेगा, है ना, और क्वेश्चन टफ रहेगा तो भी टाइम कम रहेगा। <laughs> यानी टाइम के लिए मैं कभी चेंज नहीं करूंगा। चलो आंसर आ चुका है, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी हमको सॉल्व करना है। अरे वाह, इस बार तो चौबीस लोगों का आंसर करेक्ट, क्या बात है यार, खुश कर दिया, खुश कर दिया, खुश कर दिया, दिल से खुश कर दिया। चौबीस लोगों का आंसर इस बार करेक्ट आया है। तो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में? क्वेश्चन में आपसे बोल रहा है कि भाई आपके पास लोन पेयर किसमें सही होगा, एक मिनट, लोन पेयर किसमें सबसे ज्यादा होंगे? Which molecule exhibiting maximum number of non bonding electrons यानी lone pair around the central atom. तो XeF3 माइनस, तो देखो मेरी ट्रिक सुन लो, Xe के आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं भाई? 8, ठीक है। जब भी आपको पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर कोई नेट चार्ज दिखे, जैसे माइनस दिखा या प्लस दिखा, वो नेट चार्ज के हिसाब से इलेक्ट्रॉन जोड़ दो या निकाल दो सेंट्रल एलिमेंट से। वापस मैं बोल रहा हूं, जब भी आपको इस तरह से कोई चार्ज दिखे पूरे के पूरे आयन के ऊपर, तो वो चार्ज के बराबर के इलेक्ट्रॉन्स निकाल दो या ऐड कर दो किसमें, आपके सेंट्रल एलिमेंट में, है ना। तो ये ट्रिक है। तो यहां पर आपके पास XC आउटरमोस्ट शेल में कितने, 8, माइनस वन चार्ज, तो मैं कितने कर दूंगा, 9। हुआ। कितने फ्लोरीन जुड़ रहे हैं भाई, 3 जुड़ रहे हैं, तो एक फ्लोरीन ये हो गया, एक फ्लोरीन ये हो गया, एक फ्लोरीन ये हो गया, और यहां पर आपके पास ये 3 लोन पेयर हैं। तो आप देख सकते हो तीन तीन लोन पेयर आपको यहां दिखेंगे, ठीक है। ये ट्रिक लगाना कभी फेल नहीं होगी, गारंटी। जय भद्रकाली, सही जाएगी थर्ड वाली, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर टॉप कौन कर गया था, चलो देखें अपना स्कोरर कौन गया है। 24 लोगों ने आंसर करेक्ट दिया था, तो जो आगे निकल चुका है वो देखें, उसी का तो वेट है यार। डॉक्टर सेंटीपीड पीछे रह गए थोड़े से, काफी सेंटीपीड नीचे गिर गए हमारे। राज अभी भी आगे चल रहे हैं शाहरुख खान का नाम लेकर। देवेंद्र मोटिवेशनल ए वन, चलो काफी थोड़ा सा फेरबदल हुआ, लेकिन राज ने अपनी गद्दी नहीं छोड़ी आज। चलिए मिस्टर चोपड़ा, डॉली कुमारी जी, डॉली कुमारी जी नमस्कार, वापस आ चुकी हैं। चलिए देखें आगे, अगला क्वेश्चन आ रहा है आप लोगों के सामने, फटाफट से आंखें हों। सिंपल क्वेश्चन है, the molecular orbital shown in the diagram is. खटाखट मोहम्मद हारून जी फटाफट से लॉगिन कीजिए और देखिए कि इसका आंसर क्या जाना चाहिए। किस चैप्टर का हिमांशु कुमार जी, हम चैप्टर आज डिस्कस कर रहे हैं chemical bonding, chemical bonding, coordination compound, D block और Periodic Table. 31 लोगों के आंसर आ चुके हैं, 34 लोगों के आंसर आ चुके हैं, 36, 37, 39 दिख रहे हैं, तो 39 लोगों के आंसर आने चाहिए, 39 के आंसर आने चाहिए। 3 2 1 और टाइम खत्म हो चुका है। तो देखिए क्या जाएगा आंसर, जा रहा है यहाँ पर 18 लोगों ने सही आंसर दिया है, बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर देने वाले लोगों की तादाद बढ़ रही है। तो देखें आगे कौन निकला अभी तक।
तो फटाफट से बता दें आगे कौन निकला। तो आगे इस बार लगता है मुझे देवेंद्र जाएंगे। नहीं भाई, अभी भी राज ने अपनी गद्दी कायम रखी है यार। चलो राज बहुत आगे निकल रहा है, तो क्वेश्चन को सॉल्व करें फटाफट से और आगे बढ़े यार। तो क्वेश्चन में क्या बोला गया है? क्वेश्चन में बोला गया है कि आपके पास molecular orbital shown in the diagram is, ये किसका होगा? अरे सीधे से तौर पर आप देख सकते हो कि ये आपके पास पी ऑर्बिटल है, है ना, double double shape P orbital है, और जिन ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल के जिस लोब में ओवरलैपिंग हो रही है वो लोब क्या है, स्मॉलर साइड है। तो ये चीज आप लोगों ने पढ़ा हो बहुत अच्छा, नहीं पढ़ा हो तो मैं आपको बता दूं, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी में आपके पास जब ऑर्बिटल्स ओवरलैप होती हैं तो दो नई तरह के ऑर्बिटल्स बनती हैं। एक तो कौन सी, बॉन्डिंग, बॉन्डिंग, और ये कौन सी बनती है, एंटी बॉन्डिंग, नॉन बॉन्डिंग, ठीक है। तो एक तो बनेगी बॉन्डिंग और एक बनेगा आपके पास एंटी बॉन्डिंग, एंटी बॉन्डिंग। सीधे साधे शब्दों में अगर बात करें तो एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल का एरिया क्या होता है, एरिया ऑफ ओवरलैपिंग कम होता है, एरिया ऑफ ओवरलैप इसका क्या होता है, कम होता है, और इसका एरिया ऑफ ओवरलैप क्या होता है, ज्यादा होता है। एरिया ऑफ ओवरलैप इसका क्या होता है, ज्यादा होता है। तो आप यहां से देख सकते हो कि अगर ये इस साइड से ओवरलैपिंग करेंगे तो ओवरलैपिंग क्या होगी, कम होगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी भी क्या है, कम है। अगर ये इस साइड से ओवरलैपिंग करते तो फिर ये क्या बनते, बॉन्डिंग, और इस साइड से अगर ओवरलैपिंग करी है तो ये क्या बनेगी, एंटी बॉन्डिंग, ठीक है। तो आप अगर आप देखो तो ये पी की है, पी की है, और चूंकि हेड ऑन ओवरलैपिंग है तो क्या होगा, सिग्मा ऑर्बिटल बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, पाई बॉन्ड तो नहीं बनेगा, तो पाई तो कैंसिल हो गया, पाई तो दोनों में कैंसिल हो गया। अब सिग्मा टू पी जेड है, सिग्मा स्टार टू पी जेड। अगर ये इस तरफ से ओवरलैपिंग करते हैं तो ये होता सिग्मा टू पी जेड, और ये एक इस तरफ से ओवरलैपिंग कर रहा है इसलिए ये क्या होगा, सिग्मा स्टार टू पी जेड, ठीक है। तो फोर्थ वाला आंसर जिन लोगों का आया है मुबारक हो, करेक्ट आंसर था, 18 लोगों का आंसर करेक्ट था। तो चलिए आगे चले। तो नेक्स्ट किसने टॉप किया था अभी तक, राज ने टॉप कर लिया था। नेक्स्ट देखते हैं भाई, फटाफट से अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। गोला भाई पधार चुके हैं, स्वागत है गोला भाई आपका। लुक एट योर फोन लिखा हुआ है यहां पर। Which of the following order is incorrect. जल्दीबाजी में इनकरेक्ट वर्ड को मत स्किप कर जाना।
मोहम्मद हारून जी इलेवंथ वीक है, कोई बात नहीं बेटा, यहाँ पर लेक्चर्स करवाए जा रहे हैं, लेक्चर्स करवाए जा रहे हैं ना, तो वो वीडियोस देखो, कितने सारे आप लोगों के लिए यहाँ सपोर्ट में खड़े हैं। बीटी सर हैं, फिजिक्स में हैं आपके, तो उनके सपोर्ट से आप जितने भी आपका पोर्शन छूटा हुआ है उसको देखो। चलो तो answer three two one, time up. Answer सभी लोगों का लॉक हो चुका है, देखें आगे कौन बढ़ता है और कितने लोगों का करेक्ट है। क्या बात है, वापस से मैक्सिमम लोगों का सही है, सेवनटीन मैक्सिमम लोगों का सही है। तो चलो आगे बढ़े, टॉपर देख लें हमारा कौन है, फिर सॉल्व करेंगे। Two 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 three four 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 answer आ रहा है लोगों का। राज लगता है इस बार टॉप करेगा। हाँ जी, राज टॉप कर चुका है आज, राज आगे। तो चलो सॉल्व भी कर ले इस क्वेश्चन को फटाफट से। तो नीट का फिजिकल Chemistry कब लाइव होगा बेटा? नीट का फिजिकल Chemistry रोज लाइव होता है और आपके सामने ये जो मनुष्य खड़ा है यही नीट लेवल का फिजिकल Chemistry आपको रोज पढ़ा रहा है। हाँ जी, कल सुबह दस बजे लेक्चर भी है बाबू, ठीक है। हाँ सुदीन सिंह जी आप तो जानते हैं। तो which of the following order is incorrect? तो chlorine, fluorine, bromine, iodine, order of electron affinity. आपको ऑर्डर यहां पर थोड़ा सा मेमोराइज करना पड़ेगा बेटा। तो जब आप बात करते हैं क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की, तो आपको पता है कि क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी फ्लोरीन से ज्यादा होती है और ऑर्डर यही होता है। काहे ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि क्लोरीन का आप लोगों को पता है साइज बड़ा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करना इसके लिए क्या होगा, आसान होगा, इसलिए क्लोरीन आगे निकल जाता है। लेकिन जब आप बात करोगे फोर्थ वाले की, फोर्थ वाले में आपके पास कौन है? ऑक्सीजन थोड़ा सा आगे दिखा है। अपनी फैमिली के अंदर ऑक्सीजन जो है उसकी सबसे कम इज्जत है, सबसे कम इज्जत है। सल्फर, सेलेनियम, टेलुरियम के बाद ऑक्सीजन आता है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी के ऑर्डर में। तो सब कुछ यहां तक बहुत बढ़िया था, लेकिन यहां से ये क्या हुआ, गलत हो गया, है ना। और सेकंड ऑप्शन में अगर आप बात करें तो जैसे जैसे पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ती जाती है, plus two, plus four, plus seven, ionization energy बढ़ती जाती है। ये आपको पता होना चाहिए। Positive oxidation state directly proportional to ionization energy, negative oxidation state inversely proportional to ionization energy, ठीक है। और यहां पर नेक्स्ट देखें N minus three, O minus two, F minus N A plus M G plus two. तो इनकी अगर मैं बात करूं थर्ड ऑप्शन की, एन माइनस थ्री और क्या दिया है, ओ माइनस टू और क्या दिया है, एफ माइनस एन ए प्लस और M G plus two, M G plus two. ये सारे के सारे कहां जा रहे हैं? इलेक्ट्रॉन्स की हेराफेरी करके। ये सारे के सारे जिस नोबल गैस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को लेकर बैठे हैं वो कौन है? नियॉन, है ना, नियॉन। तो सारे के सारे नियॉन पर जा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज है और आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज में आप साइज कैसे देखते हैं? Size directly proportional to negative charge, size inversely proportional to positive charge, या इलेक्ट्रॉन बाय प्रोटॉन के रेशियो से, इसे देखते हो, है ना, इलेक्ट्रॉन बाय प्रोटॉन रेशियो या फिर ई बाय जेड रेशियो, अलग अलग बुक्स में अलग अलग चीजें पढ़ते हो। तो यहां पर आप देखो कि नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा साइज उतना ज्यादा, तो N minus three, O minus two, F minus, positive charge जितना ज्यादा साइज उतना कम।
D for deadly corona, क्या बात है, क्रिएटिव लोग आ चुके हैं यहाँ पर। चलिए तो फोर्थ आंसर आप लोगों का करेक्ट होना चाहिए जिन लोगों ने मार्क किया। राज, देवेंद्र और अभय राज ये टॉप कर रहे हैं अभी तक। अगले क्वेश्चन पर आए। डी फॉर धूम। नहीं बेटा, मैं जब मूवीज देखता हूँ ना तो मैं थोड़ा फिजिक्स अप्लाई कर लेता हूँ, तो धूम उस रेंज की मूवी नहीं है जो देखनी चाहिए, मानसिक प्रताड़ना है उस मूवी के अंदर। खैर क्वेश्चन पर फोकस कीजिए। An element with atomic number 107 has been discovered recently. अच्छा, न्यूज भी है इस क्वेश्चन में। Which of the following electronic configuration will it possess? Mark कीजिए answer. Himanshu Pushkar ji, coordination compound नहीं पढ़ाया है बेटा, मैं एक्चुअल में क्लास नीट वाले चैनल पर ले रहा हूँ अभी हाल फिलहाल, और वहाँ पर तो मैं फिजिकल Chemistry देख रहा हूँ, और जहाँ तक मुझे पता है अभी Coordinate Compound नहीं हुआ है। और, और रिजल्ट आ चुका है, रिजल्ट में सेकंड 20 करेक्ट है और मैक्सिमम लोगों ने वापस से करेक्ट आंसर दिया है। दिल गार्डन गार्डन हो गया है बिल्कुल। चलो तो अब हम देख लें एक बार हमारा टॉपर कौन है, फिर हम सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं जल्दी से। राज आज भाई फोड़ रहा है राज, क्या बात है, जो भी है राज इंप्रेस्ड। पिछले चार पांच क्वेश्चन थे इसने अपनी पोजीशन नहीं गंवाई है यार, बहुत अच्छे Raj, very good, keep it up. और बाकी लोग उनको आगे बढ़ने के लिए भाई कोशिश करनी है लगातार, ऐसा नहीं है कि भाई पीछे रह रहे हो तो हार रहे हो। An element with atomic number 107 has been discovered recently, which of the following electronic configuration will it possess? किस तरह से इस क्वेश्चन को किया जाए तो आपको पता होना चाहिए कि भाई इस इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अगर आप चलोगे तो लास्ट टू लास्ट मैं यहाँ पर लिख देता हूँ simply helium, neon, argon, krypton, xenon और ठीक है। और आपको पता होगा मैजिक नंबर्स आपने पढ़े होंगे 2, 8, 8, 18, 18, 32, इस तरह से जाता है। और एक स्टेप ऊपर लिख दिया तो यहां पर आपके पास जाएगा 8, 8, 18, 18, 32, यही है। जब आप 32 यहां पर ऐड करोगे तो आपके पास हीलियम कितना होता है 2, कितना गया 10, कितना गया 18, ठीक है। ऐसे करते करते जब आप आओगे बेटा तो आपके पास इसका एटॉमिक नंबर कितना आएगा 86। और 86 जैसे ही आया तो आप नॉर्मली भी समझ जाओगे कि 86 और 107 इनके बीच के डिफरेंस के इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं, है ना, इनके बीच के डिफरेंस के इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं। और जब आप देखोगे तो इनके बीच के इलेक्ट्रॉन्स आपके पास कितने हैं, वो बिल्कुल आएंगे आर एन के बाद five F fourteen, six D five और सेवन एस टू।
जाएगा। I am at thirteen position में, रैंक लिस्ट में भी अब आने वाला हूं, बस एक क्वेश्चन सही और मेरी एंट्री। चलो बहुत बढ़िया। तो आपके पास कौन सा जाएगा? Five F fourteen, six D five और सेवन एस टू। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का क्वेश्चन है, सबको आना चाहिए, बेसिक क्वेश्चन है। चलो तो जितने लोग गलत हुए हैं वो अगली बार ध्यान रखिएगा। मिस्टर होला मेरे फेवरेट कैरेक्टर पीछे हो चुके हैं और राज अभी आगे चल रहे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने बेटा, फटाफट से अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। And the next question is here, moderate level, moderate level question. जिसने आयोनाइजेशन एनर्जी थोड़ा सा ध्यान लगाकर पढ़ा है वो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेगा। बेसिक लेवल का क्वेश्चन है यार, बेसिक हो गया, आ गए हैं, मैक्सिमम लोगों का आंसर आ चुका है। चलिए तो अगले पर चलते हैं। Three two one and the results are here. तो रिजल्ट जा रहा है भाई, सिक्सटीन लोगों ने आंसर दिया है करेक्ट, बहुत बढ़िया। छः ग्यारह और छः, ये बेटा थोड़े अभी भी पीछे चल रहे हैं। चलिए तो भाई देख ले रैंक में आगे कौन निकला है, क्या किसी की गद्दी छीनी गई है किसी राजा की, कोई नया राजा आया है, देखते हैं। और राज अभी भी टॉप पर है, क्या बात है। चलो तो सॉल्यूशन देख ले फटाफट से, फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलेंगे। तो सॉल्यूशन में हमारे पास क्या है, यहाँ पर आपको दिया गया I one, I two, I three, I four. तो आप देखोगे तो जब आपके पास I one, I two, I three और आई फोर कितना दिया है, seven point one, fourteen point three, fourteen point three, thirty four point five और forty six, thirty four point five, forty six point eight, forty six point eight और आई फाइव भी दिया गया है आपको one sixty two point two electron volt. तो आप देखोगे कि भाई यहां से यहां आपके पास जो डिफरेंस है, यहां से यहां है, यहां से यहां है, सबसे ज्यादा डिफरेंस कहां है, फोर्टी सिक्स पॉइंट एट से वन सिक्सटी टू पॉइंट टू। इसका मतलब क्या था, आई वन देने के बाद एक इलेक्ट्रॉन निकला, यहां से दूसरा इलेक्ट्रॉन निकला, यहां से तीसरा इलेक्ट्रॉन निकला, यहां से चौथा इलेक्ट्रॉन निकला। अब चार इलेक्ट्रॉन निकालने के बाद अगली आयोनाइजेशन एनर्जी देनी पड़ेगी मुझे इतनी ज्यादा, यानी चार इलेक्ट्रॉन्स निकलने के बाद यहां से उसने क्या कर लिया, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अक्वायर कर लिया। चार इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद कौन होगा, कौन होगा, सिलिकॉन, है ना। कार्बन फैमिली आउटरमोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार। चलिए मैक्सिमम लोगों का ये करेक्ट जाना चाहिए था। कुछ कुछ लोग थे जिनसे मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि यार ये आंसर गलत है। चलो चलते हैं अब आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा भाई।
चंचल मुस्कान जी क्लियर क्या नहीं आ रहा है समझ में या स्क्रीन पर? आपका कमेंट मुझे क्लियर समझ में नहीं आ रहा है। चलिए next question, electronic configuration of the atom having maximum difference in first and second ionization enthalpy. इसी तरह का क्वेश्चन है जो अभी हमने जस्ट किया। फर्स्ट और सेकंड आयनाइजेशन एंथैल्पी के बीच में मैक्सिमम डिफरेंस किस में आएगा? आंसर आ गया है लोगों का, मैक्सिमम लोगों का वन आंसर आ चुका है। आ रहे हैं अभी तक आंसर आ रहे हैं लोगों के, जैसे सिंपल से क्वेश्चन के यार, दस सेकंड का क्वेश्चन है ये। देखें ट्वेंटी वन लोगों के आंसर करेक्ट आए। चलो इस बार करेक्ट लोगों की तादाद बड़ी है, अच्छी बात है। तो वापस से देख लें कि हमारा टॉपर कौन है, इस बार किसकी गाड़ी आगे निकली। तो राज ने स्टार्ट किया है और वापस से हमारा राज ही आज आगे रहा है। चलो देवेंद्र जी सेकंड पोजीशन पर अभी भी आगे चलते हैं। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपके पास क्वेश्चन में सिंपल सा क्वेश्चन है यार, जो अभी हमने ये सॉल्व किया बिल्कुल इसी तरह का है। फर्स्ट और सेकंड के बीच में बहुत बड़ा डिफरेंस आना चाहिए। इसका मतलब पहला इलेक्ट्रॉन देने के बाद, फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी देने के बाद उसने स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अचीव कर ली होगी, ठीक है, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अचीव कर लिया होगा। तो अब देख लो ना, आउटर मोस्ट शेल में केवल एक इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, तो थर्ड शेल में केवल एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। और इसमें देखो आउटर मोस्ट शेल थर्ड, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, इसमें आउटर मोस्ट शेल सेकंड, इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें आउटर मोस्ट शेल है थर्ड वाली, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन है। तो केवल एक इलेक्ट्रॉन है, तो एक इलेक्ट्रॉन होने का मतलब सेकंड इलेक्ट्रॉन जब निकालोगे तो ये one S two two S two two P six electronic configuration achieve कर चुका होगा, जो कि किसकी है बेटा, हीलियम की, नियॉन की। सर किसकी है, नियॉन की। हुआ तो आपके पास सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी इसके लिए बहुत ज्यादा आने वाली है, तो आंसर आपका कौन सा करेक्ट जाएगा, फर्स्ट। ठीक है सर, आप समझाते हो तब तक तो अगला क्वेश्चन पूरा होने वाला होता है। क्या समझाता हूँ? अच्छा क्वेश्चन, यार क्वेश्चन तो मैं समझा रहा हूँ, इवन एग्जाम में तो क्वेश्चन समझाने के लिए भी कोई नहीं होगा। सी क्यों नहीं था? अरे मेरे भाई सी में one S two two S two two P one है गोला भाई, one S two two S two two P one. Outermost shell देखते हो सबसे बड़े एन वैल्यू से, तो सबसे बड़ी एन यहाँ पर क्या है, टू है, तो टू के अंदर एक तो एस टू है और एक पी वन है, तो आउटर मोस्ट शेल में तीन इलेक्ट्रॉन्स हैं गोला भाई। चलिए आगे चलते हैं फिर। तो राज हमारे टॉपर थे, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, which of the following ions has the highest value of ionic radius. Ionic radius किसका सबसे ज्यादा होगा? जल्दी से क्वेश्चन मैंने सॉल्व करवा के बता दिया है, क्वेश्चन निक-, आंसर निकालना है लोगों को। आयनिक रेडियस सबसे ज्यादा किसका? इससे रिलेटेड क्वेश्चन का आंसर अभी जस्ट मैंने करवाया था, जस्ट मैंने करवाया था। रिया बलिया जी, इनका आंसर आ चुका है। प्रंजल कर, सुमंत कुमार, गोला भाई, अरविंद मनावलन जी, चलो लगभग सबका आंसर इसमें आ चुका है आई होप। तो टाइम कितना बचा है? 3 2 1, खत्म हो चुका है टाइम। देखें इसका करेक्ट आंसर क्या जाता है। मैक्सिमम लोगों ने 1 आंसर दिया है और इस बार करेक्ट आंसर की तादाद फिर से ज़्यादा, और देख भी लें कौन आगे निकला। तो राज वापस से आगे आ चुके हैं, देवेंद्र उनका पीछा नहीं छोड़ रहे हैं अभी तक यार, पीछे बढ़ गया है देवेंद्र राज के। चलो अच्छी बात है, हम तो चाहते हैं भाई यहाँ पर थोड़ा और फेरबदल अभी आए तभी तो मज़ा आएगा यार। चलिए, तो आपके पास सीधे साधे तौर पर मैंने अभी बताया था कि आयोनिक रेडियस या ionic size directly proportional to negative charge, inversely proportional to positive charge, that's it, खत्म खत्म। तो आपके पास नेगेटिव चार्ज, और ये किसके लिए है? ये है आपका आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज के लिए, हर किसी पर अप्लाई मत कर देना, आइसो इलेक्ट्रॉनिक के लिए है। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक है सारे के सारे, तो आपके पास कौन जाएगा? ऑक्सीजन माइनस टू, सबसे ज्यादा नेगेटिव चार्ज इसके ऊपर है। गोला भाई न्यूक्लियर चार्ज को ही तो प्रायोरिटी दे रहे हैं हम आइसो इलेक्ट्रॉनिक में, तो न्यूक्लियर चार्ज लेकिन नेगेटिव वाला, ठीक है। चलिए तो अगले क्वेश्चन पर हम आते हैं। राज हमारा फिर से टॉप कर गया था, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने फटाफट से। Amit Kumar Patna ji answer wrong, L I plus होना चाहिए बेटा, आप एक बार फिर से अपने कॉन्सेप्ट को रिवाइज कीजिए तो आपको करेक्ट आंसर पता लग जाएगा। चलिए, select the correct order of acidic strength of oxides. Acidic strength कैसे निकालती हो? Periodic Table का क्वेश्चन फेमस आ चुका है। दीपक वर्मा जी हाँ, पीसीएम डन, 29 लोगों का आंसर आ चुका है, बढ़ाएं बढ़ाएं जल्दी से। 4 आंसर आ रहा है मैक्सिमम लोगों का, देखते हैं। प्रखर शुक्ला यहाँ पर आंसर बता देंगे और आप मार्क कर देंगे, वाह। तो फोर्थ आंसर मैक्सिमम लोगों का आया और इस बार सही आंसर देने वालों की तादाद गिरी है बाबू। चलो देखते हैं, हो सकता है भाई 4 लोगों को कोरोना हो गया हो इसलिए उन्होंने गलत आंसर दिया हो। गोला भाई का भी हो गया, डॉली कुमारी जी का करेक्ट आंसर है, बहुत बढ़िया है डॉली। आदर्श मौर्य, चलिए तो टॉपर भी देख लें, फिर हम सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं।
आज तो राज ही है भाई, पैसा लगाना है जिन जिनको लगाना है वो राज पर लगा के रखे हैं आज, राज और देवेंद्र, इन दोनों में चल रही है लड़ाई। चलो क्वेश्चन पर चलते हैं हम। तो, तो क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो आपके पास सीधी सादी सी बात है कि अगर आप बात करोगे बेसिक स्ट्रेंथ या बेसिक कैरेक्टर तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है भाई मेटेलिक प्रॉपर्टी के, मेटेलिक प्रॉपर्टी के, है ना। और एसिडिक स्ट्रेंथ की या एसिडिक कैरेक्टर की बात करोगे तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, नॉन मेटेलिक प्रॉपर्टी के। और ये सबको पता है कि लेफ्ट टू राइट जाने पर किसी भी Periodic Table में मेटेलिक कैरेक्टर तो क्या होता है, कम होता है, और नॉन मेटेलिक कैरेक्टर क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो बात ही खत्म हो गई ना, बात खत्म हो चुकी है। तो आप देखो यहाँ पर बोरॉन कार्बन सल्फर है, तो बोरॉन बिल्कुल लेफ्ट हैंड साइड पर पड़ेगा, देन कार्बन पड़ेगा, देन आपके पास सल्फर पड़ेगा, ठीक है। तो आप इस तरफ जैसे जैसे मूव करते जाएंगे वैसे वैसे आपके पास क्या होता जाएगा, एसिडिक कैरेक्टर इंक्रीज होता जाएगा। तो कौन सा आंसर सही जाएगा, फोर। सिंपल क्वेश्चन था, एसओ थ्री, ठीक है। चलो फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा, how to join sir ji, बेटा 485137, यहाँ ऊपर मेंटी डॉट कॉम वेबसाइट पर जाइए, 485137 कोड डालिए और आप इसके अंदर आ जाएंगे। Which set of elements has the highest tendency to form cations? Simple है यार, बहुत सिंपल यार, ये मैं चाहता हूं कि सब के सब करेक्ट करो यार, सिंपल क्वेश्चन है भाई, ज्यादा से ज्यादा लोग इसको करेक्ट करें। पूनम गौतम जी नमस्कार, नई स्टूडेंट है। चलो तो which set of elements has the strongest tendency to form cations? 2 3 2 1 और आंसर्स लॉक हो चुके हैं आप लोगों के। ट्रिपल फोर फाइव लोगों का आंसर आया है, देखते हैं। तो फोर्थ आंसर आपके पास मैक्सिमम लोगों का करेक्ट आया, जैसा कि मैं कह रहा था सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादातर लोगों का करेक्ट आना चाहिए था। और हम देख भी ले हमारा टॉपर कौन जा रहा है, राज या देवेंद्र, कौन आगे निकलेगा? इस वाले क्वेश्चन में दोनों बहुत करीब रहे, राज फास्टेस्ट था, इस वजह से राज आगे निकल चुका है। चलो नेक्स्ट पर आए तो सॉल्यूशन की बात करें तो क्वेश्चन बेटा बहुत सिंपल है यार, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लिया होगा काफी लोगों ने। तो which set of element has the strongest tendency to form cations? Cations कौन बनते हैं? जिनके अंदर मेटेलिक कैरेक्टर होता है। मेटेलिक कैरेक्टर किनकी तरफ होता है? जो लेफ्ट हैंड साइड पर होते हैं, ठीक है। ये कब से स्टार्ट हुआ, मैं आ नहीं पाई, मुझे नोटिफिकेशन क्यों नहीं आया बेटा? अब क्या करें, अब जब से भी स्टार्ट हुआ है आप अभी से ज्वाइन कर लो जल्दी से। तो यहाँ पर आप देखोगे तो सीजियम, बेरियम, पोटेशियम, ये सारे के सारे अल्कली मेटल्स हैं। हलीना की रब से फरियाद, की रब से फरियाद। फ्रेंशियम की तो बात ही नहीं करूंगा, रेडियो एक्टिव है। तो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, अरे भयंकर एक्टिव मेटल्स हैं ये, मेटेलिक प्रॉपर्टी इनकी बिंदास है ना। तो कौन से एलिमेंट्स हैं जो कटायन बनेंगे? सीजियम, बेरियम, पोटेशियम, ठीक है। बेरियम कहां पर आएगा आपके पास? इनके बगल वालों में। बेटा मांगे कार स्कूटर या बेटा मांगे कन्या सुंदर, बापू राजी, बेरियम ये रहा, ठीक। अब इनमें प्रॉब्लम क्या है? फर्स्ट वाले में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, फास्फोरस, फास्फोरस तो एक बारी कटायन बन भी जाए, नाइट्रोजन ऑक्सीजन मेनली क्या बनते हैं? अनायंस बनते हैं। अब यहां पर बेरिलियम मैग्नीशियम बहुत बढ़िया चल रहा था, लेकिन हीलियम ने काम बिगाड़ दिया। यहां पर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन तीनों ही काम बिगाड़ के बैठे हैं। क्लियर हो गया? करिश्मा शो गुप्ता जी बेटा कोई बात नहीं, आप क्वेश्चन जो है अभी फटाफट से कोड पर आ जाओ और ज्वाइन कर लो, जितने क्वेश्चंस हैं उनको तो अटेम्प्ट करो। चलो तो आगे चलते, राज अभी आगे था, देवेंद्र, अनुपम, मिस्टर होला आगे आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जिन लोगों ने वापस से बता रहा हूं ज्वाइन नहीं किया, मेंटी डॉट कॉम पर जाएं और कोड डालें four eight one four eight five one three seven. Himanshu Pushkar ji यहां पर चैप्टर्स बेटा periodic table, coordination compound, D block and chemical bonding है। हाँ जी, मिक्स है क्वेश्चन बेटा। An element X which occurs in the short period has an outer electronic configuration S2p3. What is the formula and nature of its oxide? जितनी इंफॉर्मेशन दी है उस एलिमेंट की पोजीशन निकालो Periodic Table में। अगर वो लेफ्ट हैंड साइड पर है तो आपके पास लेफ्ट हैंड साइड पर अगर है तो वो क्या हो जाएगा? Basic nature, metallic character. Right hand side पर है तो वो क्या हो जाएगा? Acidic character. Prakhar Shukla ji यार लड़के हो, आई लव यू मत लिखो यार, शर्म आती है, डर लगता है मुझको। मैक्सिमम लोगों का आंसर आया 15, करेक्ट लोगों का आंसर घट चुका है। चलिए गोला भाई एमबीबीएस अभी तक ज्यादातर पीरियोडिक से नहीं, मिक्स आ रहे हैं पीरियोडिक और Chemical Bonding से। तो क्वेश्चन पर हम चलें, पहले देख भी ले विनर कौन है। तो विनर हमारा कौन जा रहा है? करिश्मा जी ज्वाइन कीजिए फिर फटाफट बेटा। तो विनर राज पिछड़ सकता है, फेर बदल आने वाला है। क्या फेर बदल आया? नहीं आया, राज इस बार बच गया, देवेंद्र आगे निकल गया था। तो राज देवेंद्र अभी भी सेकंड पर है, मिस्टर होला देखो ऊपर चढ़ चुके हैं। तो चलो फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, क्या होगा इस क्वेश्चन में। तो अगर आप बात करोगे तो आपका question which set of elements has strong tendency to form cations, तो आपका क्वेश्चन जो था तो कटायंस फॉर्म होने की टेंडेंसी जैसा मैंने अभी बताया, तो कटायंस अगर आपको फॉर्म करने हैं तो कटायंस फॉर्म करने के लिए आप क्या करें, कटायन फॉर्म करने का तरीका या बेसिक कैरेक्टर का तरीका मैंने बता ही दिया है आपको कि S2P3 अगर वो था, क्या था आपका S2 और P3 है ना, और S2P3 अगर वो था तो आप देख सकते हो कि भाई आपके पास, आपके पास उससे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से आप पता लगाएं कि वो एलिमेंट लेफ्ट हैंड साइड पर है या राइट हैंड साइड पर। वो एलिमेंट आपका निकलेगा राइट हैंड साइड पर, यानी वो कैसा जाएगा, एसिडिक कैरेक्टर। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बेटा, धीरेन्द्र यादव जी निकल लिए, डी ब्लॉक एलिमेंट से क्वेश्चन आएंगे हिमांशु जी, टेंशन मत लीजिए, और आ भी चुके हैं शायद। Period, the six period n is equal to 6 of the periodic table consist 32 element and successful electron enter subshells are, यानी n is equal to 6 वाली जो आपके पास पीरियड है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स जो भरेंगे वो कौन कौन सी ऑर्बिटल में भरेंगे, कौन कौन सी ऑर्बिटल में भरेंगे। फटाफट से मैंने हिंदी रूपांतरण कर दिया है क्वेश्चन का आप लोगों के लिए, अब बस आप लोग करेक्ट क्वेश्चन करेक्ट आंसर की तरफ अग्रसर हो जाए। अरे धीरेन्द्र यादव पबजी खेल लेना बेटा, पबजी खेल लेना, 10 बजे के बाद 10:30 11 बजे मैं भी ज्वाइन हो जाऊंगा पबजी में पक्का, लेकिन अभी तो इस आंसर पर फोकस कर लो, पबजी कहीं नहीं जाएगा यार, कंपटीशन तो जाएगा। 16 लोगों का आंसर करेक्ट आया है, 16 लोगों का आंसर करेक्ट आया है। चलिए तो देखें आगे हमारा टॉपर कौन है वो भी तो देखें। हिमांशु पुष्कर जी डी ब्लॉक अभी नहीं हुआ है बेटा, शायद डी ब्लॉक इनऑर्गेनिक Chemistry में हो चुका है, आप अर्लियर लेक्चर से एक बार स्क्रॉल करें पता लग जाएगा। और राज अभी भी आगे है, मिस्टर होला third position, Devendra second position पर है। चलिए क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालें। तो क्वेश्चन के सॉल्यूशन में बात करते हैं, क्या पूछा गया है, n equal to 6 periodic table contains 32 elements and successive electrons enter in subshell. तो n is equal to 6 में, ठीक है, 6 के हिसाब से अगर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे और 32 एलिमेंट्स है आपके पास, तो आप सोचिए क्या क्या जाएगा, है ना। अगर मैं यहां से बात करूं hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, यही है सबसे पहला ग्रुप। तो n equal to 1 2 3 4 5 and 6, यानी इसमें आप एंटर होने वाले हैं, एंटर होने वाले हैं। तो ये जाता है hydrogen one S one, two S one, three S one, four S one, five S one, six S one, यानी सिक्स एस से आप चालू होगे तो सिक्स एस टू जाओगे, देन आप जाओगे फाइव डी, फाइव डी है ना, देन आप जाओगे फोर एफ, देन आप जाओगे इसमें सिक्स पी। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखनी आ गई तो हो जाएगा। तो six S, five D, four F, six P. Fourth answer में क्या दिया है, सिक्स एस दिख रहा है, फाइव डी ये हो गया, फोर एफ है और सिक्स पी है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का क्वेश्चन था, तो फोर्थ आंसर मैक्सिमम लोगों का करेक्ट आया है, मुबारक हो, राज अभी भी आगे है। और मैं चाहता हूं यार कि जो ये मोटिवेशनल ए वन सैयद मोहम्मद है, ये करेक्ट आंसर दे रहे हैं, लेकिन इसकी स्पीड और एक्यूरेसी कम है। तो इन लोगों को कोप अप करना है, ये आगे वाले तो चल रहे हैं। मैं चाहता हूँ मेरे जो कमज़ोर स्टूडेंट्स हैं वो भी ध्यान लगाकर आंसर्स को मार्क करें, उनका सीखना ज़रूरी है। ये तो मेरे अच्छे स्टूडेंट्स हैं जिन पर मैं बैट लगा सकता हूँ, हाँ ये है, लेकिन मेरे लिए चैलेंजिंग काम क्या है, ये नीचे वाले लोग जब ऊपर आ जाएंगे, हाँ तो नीचे वाले लोगों पर मेरा ज़्यादा भरोसा है। चलिए तो अगले पर चले। तो अगला है आपके पास क्वेश्चन आ चुका है, Identify the least stable ion among the following. इनमें से सबसे कम स्टेबल आयन कौन सा होगा, कौन सा होगा? सीधा सा कॉन्सेप्ट है, भूखे को खाना खिलाओ और जिसका पेट भरा हुआ है उसको खाना मत खिलाओ। यानी जो इलेक्ट्रॉन चाहता है उसको इलेक्ट्रॉन दो, जो इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता है उसको इलेक्ट्रॉन मत दो। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का क्वेश्चन है बेटा ये, electron affinity. Three two one and time's up. देखिए किसका करेक्ट आया है, सोलह लोगों का गलत है इस बार। कमाल है, क्या भयंकर फेरबदल किया है तुम लोगों ने यार। सोलह लोगों का गलत आंसर है, सोलह लोगों का, और केवल पांच लोगों का। तो यार सोलह लोगों का आंसर गलत आया और पांच लोगों का मात्र आंसर सही आया। देख लिए, देखते हैं। Aditya Chaudhary ji, where to join quiz. बेटा क्विज ज्वाइन करने के लिए मेंटी डॉट कॉम वेबसाइट पर जाइए और वहां पर जाकर कोड डालिए four eight five one three seven, आप क्विज के अंदर एंटर कर जाएंगे। लोचा हो गया जगमोहन यादव जी, देखते हैं लोचा क्या हुआ। तो कौन टॉपर है, टॉपर देखे फिर रीत अनुसार हम सॉल्व करेंगे। तो टॉपर जा रहा है भाई हमारा इस बार, राज देवेंद्र की गद्दी क्या छिन सकती है? और हाँ देखिए, देवेंद्र की गद्दी छीन सकती है, मिस्टर होला अपनी गद्दी पर कायम है। और अभय राज सिंह, मैं जैसा कि बोल रहा था कि नीचे वाले प्रहार करने वाले हैं और प्रहार कर चुके हैं और आगे आगे देखो फेरबदल हो गया है थोड़ा सा। अभय राज सिंह और मिस्टर होला, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रोहित चौधरी बेटा बहुत बढ़िया। चलो तो क्वेश्चन पर फोकस करें फटाफट से। तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है हमसे, क्वेश्चन पूछा गया है कि भाई सिक्स पीरियड सिक्स पीरियड, ये तो हो चुका है, ये तो हो चुका है हमारा। अगले क्वेश्चन पर आए तो स्टेबल, लीस्ट स्टेबल आयन कौन सा होगा? C minus, L I minus, B minus या बी माइनस। क्वेश्चन किसका है? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का क्वेश्चन है मित्रों, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का। अगर किसी का स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आ चुका है, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या, या तो वो क्या हो गया हो हाफ फिल्ड, हाफ फिल्ड, या वो क्या हो गया हो फुल फिल्ड। तो हाफ फिल्ड और, और अगर फुल फिल्ड वो हो गया है, यानी भैया वो स्टेबल है, वो इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता <clears throat> वो इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता। अगर वो इलेक्ट्रॉन नहीं चाहता और तुमने उसको इलेक्ट्रॉन दे दिया तो वो अनस्टेबल हो जाएगा ना यार, ठीक है, अनस्टेबल हो जाएगा। तो आप देखिए कार्बन माइनस क्या होता है, पी टू, पी टू यानी ना हाफ फिल्ड है ना फुल फिल्ड है, कुछ भी नहीं है। और आपके पास क्या है, एल आई माइनस, एल आई आपका क्या होता है, एस वन, ना हाफ फिल्ड है ना फुल फिल्ड है, ठीक है। एस के लिए हम हाफ फिल्ड नहीं देखते। बी माइनस, बी माइनस में आपके पास क्या होता है, पी वन, ना हाफ फिल्ड है ना फुल फिल्ड है। लेकिन लास्ट में अगर मैं बात करूं बेरिलियम माइनस, तो बेरिलियम क्या होता है, पी टू, सॉरी बेरिलियम क्या होगा आपका, S two, S two full filled है भाई, फुल फिल्ड है भाई, फुल फिल्ड है, है ना। तो अगर ये फुल फिल्ड है यानी ये खुश है, तुम इसको एक इलेक्ट्रॉन दे रहे हो तो ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट नहीं करना चाहेगा क्योंकि ये अपनी फुल फिल्ड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के साथ खुश है, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का। तो यहां पर here transition element resembles D block. हाँ बेटा, Transition Elements का मतलब डी ब्लॉक है। गौतम गंभीर बिल्कुल डी ब्लॉक है, दिल्ली से ही बात कर रहे हैं शायद। हिमांशु पुष्कर जी नहीं, अभी तो क्वेश्चंस बचे हैं, क्लोज नहीं होना है, टाइम है। देवेंद्र खचानी जी थोड़ा शांति से देते तो सही हो जाता, कोई बात नहीं। आदर्श मौर्य जी कोशिश करूंगा बीच में हिंदी कर सकूं। Ankit, somebody tell me how to join quiz, बताता हूं, ध्यान दीजिएगा। तो क्वेश्चन पर चले फिर से। तो क्विज ज्वाइन करने के लिए मैं फिर से बता रहा हूं, मेंटी डॉट कॉम वेबसाइट पर जाइए, इसको पता नहीं कितनी बार बता दिया। मेंटी डॉट कॉम वेबसाइट पर जाइए और वहां जाकर कोड डालिए four eight five one three seven, four eight five one three seven. Least stable पूछा है, देखा ही नहीं, यही तो गलती करते हैं। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और क्वेश्चन को मैं जल्दी से एक्सप्लेन भी कर देता हूं आप लोगों का टाइम बचाने के लिए। Electron affinity depends upon, simple question है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी किन चीजों पर निर्भर करेगी? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मेरे हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधुता किन पर निर्भर करेगी, यह पूछा गया है क्वेश्चन में। सबसे पहला है एटॉमिक साइज, परमाणुवीय त्रिज्या, दूसरा है न्यूक्लियर चार्ज यानी आवेश, अगला है एटॉमिक नंबर यानी परमाणु क्रमांक, और अगला है एटॉमिक साइज या न्यूक्लियर चार्ज, यानी आपके पास त्रिज्या और आवेश, जो हिंदी मीडियम में उनके लिए करना पड़ता है यार। सिंपल क्वेश्चन है यार ये तो मैक्सिमम लोगों का सही जाना चाहिए। वन एंड टाइम अप, देखें क्या जाएगा इसका। हाँ जैसा मैंने सोचा, फिर भी कुछ हीरे हैं, छः एक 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 आठ हीरे अभी भी मेरे ऐसे हैं जिन्होंने करेक्ट इनकरेक्ट आंसर दिया है, incorrect answer. Himanshu Pushkar ji, VT sir about to take a class, नौ से दस, पता नहीं बेटा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आप अगर अभी यहाँ पर हैं तो इस पर फोकस कीजिए। बीटी सर की अगर क्लास होगी तो नोटिफिकेशन में ऑब्वियसली आ जाएगा। तो देखिए, तो यहाँ पर आपके पास क्या जा रहा है, फोर्थ यानी करेक्ट ऑप्शन 25 लोगों का आया। और एक बार मैं देख लूँ मेरा रिजल्ट का विजेता कौन है, कौन है, कौन है, कौन है। राज, अभय राज सिंह, मिस्टर होला, ये था पहले, और अभय राज सिंह अभी भी फाइट कर रहे हैं अपनी पोजीशन के लिए। मिस्टर होला और अभय राज सिंह की गाड़ी और देवेंद्र की गाड़ी बिल्कुल एक साथ चल रही है और राज आगे चल रहा है। चलो देखते हैं फटाफट सॉल्यूशन को देखें। वैसे सॉल्यूशन इसका एज सच ज़्यादा बड़ा सॉल्यूशन नहीं है, ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी आपके किस किस पर डिपेंड करेगा, एटॉमिक साइज पर, और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी एटॉमिक साइज के इनवर्सली प्रोपोर्शनल डिपेंड करता है। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी होता क्या है, इलेक्ट्रॉन कितनी आसानी से मैं एक्सेप्ट कर लूँ, है ना, कितनी आसानी से एक्सेप्ट कर लूँ। तो एटॉमिक साइज जितना छोटा होगा इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी या इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उतनी ज़्यादा होगी। और न्यूक्लियर चार्ज के, न्यूक्लियर चार्ज से मतलब है यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज जितना ज़्यादा होगा, मुझ पर पॉजिटिव जितना ज़्यादा, मैं नेगेटिव को उतना अच्छा अट्रैक्ट करूंगा, ठीक है, नेगेटिव को उतना ज़्यादा अट्रैक्ट करूंगा। तो इन दो चीज़ों पर डिपेंड करेगा, जो कि है आपका फोर्थ, ठीक है। एटॉमिक नंबर पर कुछ भी डिपेंड नहीं करता, एटॉमिक नंबर का कोई यहाँ पर रिलेशन ही नहीं है। अगले पर आ जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है भाई, डी ब्लॉक और Coordination Compound मिक्स क्वेश्चन आ चुके हैं। F E C N six minus three ion has magnetic moment of one point seven three B M और F E H two whole six plus three में मैग्नेटिक मोमेंट है five point nine two B M, इनका हाइब्रिडाइजेशन बताना है एफ ई का, दोनों में, दोनों में एफ ई का हाइब्रिडाइजेशन बताना है। हिंट मैं बता रहा हूं, बी एम से या फिर इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट से आप फटाफट से निकालिए इनके बचे हुए इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में। यहां पर आंसर प्लेस करने के बजाय बेटा मेंटी डॉट कॉम पर आंसर प्लेस कीजिए प्लीज। आप लोग यहाँ पर खटाक से आंसर प्लेस कर देते हो और बाकी लोग मजे लूट के ले जाते हैं यार, ऐसे मत करो। सत्रह लोगों का करेक्ट आंसर गया है, सत्रह लोगों का करेक्ट आंसर गया है। चलो देखते हैं, तो यहाँ पर विनर कौन है ये भी देख लें। तो विनर हमारा इस बार भी लगता है राज आगे निकलेगा और मिस्टर होला सेकंड पोजीशन पर आ सकते हैं भाई। और बिल्कुल मिस्टर होला सेकंड पोजीशन पर आ चुके हैं, फिर बदल हो चुका है। चलिए तो हम देखें भाई हमारा सॉल्यूशन इसका क्या जाना चाहिए। सिंपल सा क्वेश्चन, 1.73 BM FeCN6 का। पहली बात, साइनाइड और H2O दोनों को हम बोलते हैं strong field ligand. Strong field ligand का मतलब जब आप लोग चैप्टर पढ़ेंगे तब समझ जाएंगे। हाल फिलहाल में ये बता रहा हूँ, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड जो है वो डी ऑर्बिटल्स के इलेक्ट्रॉन्स को पेयर्ड करवा देता है, है ना, उन रूल का वायलेशन करवा देता है। तो चलो FeCN6 iron आपका क्या होता है, आयरन का आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है भाई four S two three D six, है ना। और FeCN6 को अगर आप देखोगे तो X साइनाइड की वजह से माइनस वन तो minus six is equals to minus three, तो यहाँ पर Fe आपका किसमें है, प्लस थ्री में है। प्लस थ्री का मतलब मैं आयरन से तीन इलेक्ट्रॉन उड़ाऊंगा तो आउटर मोस्ट शेल फोर से गए दो और एक और इलेक्ट्रॉन उड़ाना है तो यहां से गया, तो Fe plus three मेरा कैसा रहेगा, ये रहेगा three D five, three D five, ठीक है। थ्री डी फाइव रहा तो आपके पास एक दो तीन चार, थ्री डी फाइव और साइनाइड आ रहा है, पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन्स को जितना हो सके उतना पेयर्ड अप करवाएगा। तो एक दो तीन चार और पांच, ये इस तरह से हुआ, ये ऑर्बिटल्स खाली रही, है ना, खाली रहेगी। और यहां पर क्या आ गया, डी टू, आगे कौन सा होगा फोर एस और आगे कौन सा होगा फोर पी, तो डी टू एस पी थ्री इसकी हाइब्रिडाइजेशन जानी चाहिए, डी टू एस पी थ्री। और यहां से एक बार क्रॉस चेक भी कर ले, अनपेड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं बेटा, वन, अनपेड इलेक्ट्रॉन्स वन है तो बॉन्ड मोमेंट, मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, n into N plus two का अंडर रूट। अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वन है, तो यहां पर जब आप वन पुट करोगे तो आपका आंसर आएगा रूट थ्री, और रूट थ्री बच्चे बच्चे को पता है वन पॉइंट सेवन थ्री होता है, तो करेक्ट है आंसर मेरा, ठीक है, करेक्ट है। अगली बात करूं मैं 5.92 के लिए F E H two whole six, F E H two whole six, तो F E H two whole six में आपके पास iron again plus three oxidation state में है, अगेन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, और एच टू ओ यहां पर गलत लिख दिया है मैंने, एच टू ओ आपका क्या है, एच टू ओ आपका वीक फील्ड लिगेंड है, H two O weak field ligand है, यानी ये पेयरिंग नहीं करवा पाएगा, खत्म हो गई बात, ये पेयरिंग नहीं करवा पाएगा। तो इस पर फोकस कीजिए। थ्री डी फाइव को फिर मैं कैसे लिखूंगा, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट दोनों में आयरन की कितनी है, प्लस थ्री है, तो थ्री डी फाइव को मैं एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, पेयरिंग नहीं करवा पाएगा तो ये अनपेड रह जाएंगे, और अनपेड रह गए तो भाई आपके पास आगे की ऑर्बिटल्स भरेंगी। इसके बाद कौन सी है, थ्री डी फाइव के बाद आगे आएगी आपके पास फोर एस टू और आगे आएगी आपके पास फोर पी, फोर पी थ्री, है ना, फोर, फोर एस टू सॉरी, और फोर पी ये आएगी। तो इसका क्या जाएगा, इसका तो जाएगा फिर आपका एस पी थ्री डी टू, यानी आउटर डी ऑर्बिटल फिल होगी, इनर डी ऑर्बिटल फिल नहीं होगी, क्योंकि H two O weak field ligand है और इन इलेक्ट्रॉन्स को पेयर्ड अप नहीं करवा पाएगा। आदित्य चौधरी जी एक बार फिर से रिफ्रेश करके कोशिश करिए बेटा, हो सकता है आपने कोड गलत डाल दिया हो। तो कौन सा जाएगा भाई, मेरा फर्स्ट आंसर जाएगा डी टू एस पी थ्री और S P three D two first.
देखें कितने लोगों का गया था करेक्ट, आपके पास करेक्ट तो निकल गया, राज और मिस्टर होला आ गए। चलिए फटाफट से अगले क्वेश्चन पर चलें, टाइम खराब ना करते हुए। गोला भाई ये बात तो सही था, उस हिसाब से तीन ऑप्शन होता है। Which one of the following complex is not diamagnetic? Again आपको पता लगाना पड़ेगा इसमें वीबीटी से कौन डायामैग्नेटिक नहीं है। आपको बता दूं साइनाइड और अमोनिया स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, लेकिन H two O weak field ligand है। हिंट, सेंट्रल एलिमेंट की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालें, उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें और देखें उनमें अनपेड इलेक्ट्रॉन्स हैं कि नहीं है। कोई बात नहीं गोला भाई, अगले क्वेश्चन पर फोकस कीजिए बेटा। यार लाइक बढ़ाओ, जितना हो सके उसको शेयर करो अपने ग्रुप्स में। रात के साढ़े नौ बजे तुम्हारे सामने बेटा इतनी एनर्जी से फूक रहे हैं तो बढ़ाओ इन लाइक्स को जितना हो सके। प्रखर शुक्ला जी, अगली बार से मैं थोड़ा और टाइम रखूँगा, क्योंकि मुझे यहाँ लग रहा है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि सिंपल लेवल के क्वेश्चंस आप लोग जल्दी कर लेंगे, लेकिन गलत कर रहे हैं अभी भी लोग, तो अगले बार से मैं थोड़ा टाइम ज़्यादा रखूँगा। लेकिन हाल फिलहाल फोकस कीजिए। तो ट्वेल्व मैक्सिमम लोगों ने आंसर करेक्ट दिया है, अच्छे अमाउंट में लोगों ने आंसर गलत दिए हैं यार। चलो देखते हैं। तो आपके पास पहले हम देख लें कि हमारा विनर कौन है। विनर हमारा जा रहा है भाई राज ही जाएगा दोबारा वापस से आगे। ओके, तो राज हमारा वापस से टॉप कर रहा है। और चले हमारे सॉल्यूशन की तरफ। तो सॉल्यूशन पे अगर आप फोकस करो तो which one of the following complexes is not diamagnetic. Not, ये इंपॉर्टेंट है। ये यहाँ पर लोग बाग जो होता है ना, यॉर्कर से आउट हो जाते हैं फुल टॉस समझ के। नॉट पर फोकस कीजिए, डायामैग्नेटिक नहीं है यानी पैरामैग्नेटिक है, और पैरामैग्नेटिक होने के लिए क्या होना चाहिए? Unpaired electron, that's it, unpaired electrons. तो मैं पहला ऑप्शन उठा रहा हूँ F E C N six four minus. यहाँ पर अगर आप देखोगे तो F E C N six four minus में X minus six is equals to minus four, यानी आयरन आपका किस में है? आयरन है आपका प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, ठीक है, प्लस टू में है। तो आयरन हमारा क्या होता है? आयरन होता है हमारा four S two three D six, ये होता है। और दो इलेक्ट्रॉन्स अगर निकाल दिए तो ये क्या हो जाएगा? Four S zero three D six, ये हो जाएगा। हुआ four S zero three D six, बहुत अच्छी बात। तो अगर मैं लिखूं थ्री डी सिक्स को एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच छः, सभी इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हो जाएंगे क्योंकि आने वाला साइनाइड लिगेंड्स में स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, पेयर्ड अप करवा देगा, पेयर्ड अप करवा देगा। अब साइनाइड अगर यहाँ पर रख देगा अपने इलेक्ट्रॉन्स तो ये सारे तो पेयर्ड है ना, पेयर्ड है, इसका मतलब ये क्या होगा? डायामैग्नेटिक, डायामैग्नेटिक। और वहीं अगर आप टाइटेनियम की बात करें, लास्ट ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन पर स्किप कर रहा हूँ जल्दी से, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए। टाइटेनियम की बात करो तो टाइटेनियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है बेटा? टाइटेनियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी four S two three D two, Four S two three D two. Titanium X, H two O की वजह से चार्ज कितना होता है? शून्य, जीरो, और बाहर क्या लिखा हुआ है? प्लस थ्री, तो X is equals to plus three, यानी टाइटेनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी जा रही है? प्लस थ्री जा रही है। हुआ, टाइटेनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी जा रही है? प्लस थ्री जा रही है। तो तीन इलेक्ट्रॉन उड़ाओ ना, आउटर मोस्ट फोर एस टू गए, दो गए, एक और उड़ाना है तो थ्री डी टू भी गया, तो बचा क्या? थ्री डी वन बचा। किसमें भाई? टाइटेनियम प्लस थ्री में थ्री डी वन बचा। तो डी को मैं बनाना चाहूंगा तो एक दो तीन चार, एक इलेक्ट्रॉन है मात्र। अब एक इलेक्ट्रॉन को पेयर्ड कैसे करवाओगे? शादी करवाने के लिए, पेयरिंग करवाने के लिए एक और दूसरा बंदा तो चाहिए, अमीबा थोड़ी ना ये जो सेल्फ रेप्लिकेट हो जाएगा। आई बात समझ में? तो यहां पर क्या होगा, केवल एक इलेक्ट्रॉन ही रहेगा। भले आपके पास अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में H2O के छह लिगेंड आकर यहां पर अपना काम करें, तो एक इलेक्ट्रॉन रहेगा ना, एक इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो ये आपका पैरामैग्नेटिक जाएगा क्योंकि इसके अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। आई होप सबको क्लियर है। तो फोर्थ ऑप्शन यहां पर जाना चाहिए, फोर्थ ऑप्शन यहां पर जाना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर मूव करें जल्दी से। तो यहां पर राज और मिस्टर होला देवेंद्र हमारे टॉप कर रहे थे। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the IUPAC name for the coordination compound BaBrF4 whole twice. IUPAC naming का क्वेश्चन मिस ना करें, इंपॉर्टेंट है कोऑर्डिनेशन Chemistry चैप्टर में। प्रखर शुक्ला का आंसर है फोर। प्रखर शुक्ला जी मैं वापस से आपको समझाता हूं, आप यहां पर आंसर कमेंट बॉक्स में रैंकिंग, ये टाइमर खत्म होने के बाद प्लेस करो बेटा, नहीं तो बाकी लोग आंसर देखकर मार्क कर देंगे। हाँ, थ्री टू वन जीरो, देखें क्या जा रहा है आपका। तो बारह लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है सेकंड, और प्रखर जी जितने कॉन्फिडेंस से आपने आंसर दिया, मुझे बताना पड़ेगा आपका आंसर गलत चल रहा है। सैयद मोहम्मद जी आंसर गलत है, दीपक वर्मा, सुमंत कुमार जी। चलिए तो हम फोकस करें इसके ऊपर, ठीक है, फिर हम आगे चलते हैं। तो यहाँ से देखिए ranking B A B R F four हमारा है, तो यहाँ पर क्या जाएगा भाई अपना B A B R F four whole twice. कैसे सॉल्व करें, तो आप सबसे पहले यहाँ देखो कि B A B R F four whole twice, ninth level से अगर सॉल्व करना स्टार्ट करोगे ना, तो इस टू को इधर भेजो और इस वन को इधर भेजो, तो आपके पास कैसे टूटेगा ये, ये टूटेगा B A plus two plus B R F four whole minus में।
टूटा इस तरह से, है ना, यानी आपके पास ब्रोमीन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो तो x minus four is equal to minus one, यानी x किस में गया, प्लस थ्री में। तो ब्रोमीन की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है बेटा, प्लस थ्री, पहली बात ये हो गया, ठीक है। तो ब्रोमियम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री है, तो पहला ऑप्शन तो वैसे ही गलत हो गया, पहले गलत हो गया, खत्म हो गई बात। और यहां पर अगर आप देखोगे तो मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताना चाहूंगा। शॉर्ट ट्रिक मेरे पास क्या है, जब भी आप इलेक्ट्रॉनिक, जब भी आप आईयूपीएसी नेमिंग कर रहे हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की, तो शॉर्ट ट्रिक है P L M N, P L M N, P L M N. तो ट्रिक को कैसे याद रखें, positive ligand metal ion then negative. सबसे पहले पॉजिटिव आयन का नाम लिखिए, भले वो आपका कॉम्प्लेक्स है कि नहीं है। मेरा पॉजिटिव आयन कौन है, बेरियम, लिख दिया मैंने बेरियम बेरियम बेरियम। देन मैं नाम लिखूंगा किसका, लिगेंड का। लिगेंड मेरे कितने हैं, चार। कौन है, फ्लोरीन। तो मैं क्या लिखूंगा, tetrafluoro tetrafluoro tetrafluoro, bis tetrafluoro का यहां पर नहीं होगा, तो बिस टेट्राफ्लोरो तो वैसे गलत होगा। लास्ट मैं किसका नाम लिखूंगा, मेटल आयन का या सेंट्रल आयन का। यहां पर मेरा सेंट्रल आयन क्या है भाई, ब्रोमीन है। तो ब्रोमीन जब भी मेरा कॉम्प्लेक्स नेगेटिव होता है, नेगेटिव आयन इसमें है ही नहीं, तो यहां पर क्या आ जाएगा, बेरियम टेट्रा। चलिए अगले क्वेश्चन पर फोकस करते हैं देन हम। स्क्रीन तो गई, चलो तो क्या गया भैया हमारा आंसर, हमारा आंसर गया था इसमें थर्ड वाला। तो आगे फोकस करें, तो कौन गया था भैया हमारा टॉपर, टॉपर नहीं देखा था हमने, मिस्टर राज आगे बढ़ चुके हैं, क्या बात है, मिस्टर राज गद्दी छोड़ना ही नहीं चाहते, और अभय राज सिंह और मिस्टर होला में लड़ाई चल रही है। चलो नेक्स्ट चले, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है बेटा। एनर्जी बनी रहे, मेरी एनर्जी कम नहीं हो रही, तुम लोगों की क्यों कम हो रही है? हाँ मेरी एनर्जी कम नहीं है तो तुम्हारी कम नहीं होनी चाहिए यार, तुम तो मुझसे ज़्यादा जवान खून हो। अमित कुमार पटना सर मैंने तीन मारा आंसर फिर भी गलत हो। अरे तो बेटा यार तुक्का क्यों मार रहे हो, तीन मत मारो आंसर, करेक्ट आंसर को मारो। डॉन भाई कौन सी आंटी के पीछे हो यार, तीन गलत बता रहा है, तीन करेक्ट था बेटा उसका। तो हाइपोथेटिकल कॉम्प्लेक्स क्लोरोडाई एक्वाट्रियम माइन कोबाल्ट, तो यहाँ पर थोड़ा सा फोकस में लाएं, ये अमाइन है पूरा एक वर्ड, ये पूरा एक वर्ड जो है यहाँ पर अमाइन है। एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन एक स्किप हो चुका है एक मिनट के लिए, तो जिन जिन लोगों ने उसका आंसर दिया, चलिए बहुत अच्छा, क्वेश्चन स्किप हो गया, मैं उस आंसर को सॉल्व कर देता हूँ एक बार। तो हमारे पास क्वेश्चन में क्या था कि द हाइपोथेटिकल कॉम्प्लेक्स है कोई chloro chloro di aqua di aqua tri amine tri amine cobalt third chloride, cobalt third chloride, ये हमारा आंसर था, ये हमारा क्वेश्चन था, ठीक है। और इसमें ये कह रहा है, तो चलो करते हैं। तो आपके पास आप देखो कोबाल्ट आपका सेंट्रल मेटल हो गया और प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, बहुत बढ़िया। आपके पास क्लोरो डाई एक्वा लिखा हुआ है और क्लोराइड लिखा हुआ है, यानी कॉम्प्लेक्स के बाहर क्लोराइड आयन तो है, कितने हैं भगवान जाने। क्लोरो लिखा हुआ है यानी क्लोरीन एक लिगेंड है, डाई एक्वा लिखा हुआ है यानी एच टू ओ दो लिगेंड्स हैं, ट्राई अमाइन लिखा हुआ है यानी तीन एन एच थ्री लिगेंड्स हैं। हो गया बेटा, हुआ। अब अगर आप यहाँ पर फोकस करोगे तो C O C L H two O whole twice N H three whole thrice, बाहर कितने क्लोरीन है ये मेरा बचा है, बचा है। तो मैं यहाँ पर अगर देखूँ तो प्लस थ्री क्लोरीन की वजह से कितना माइनस वन, एच टू ओ की वजह से कितना जीरो, एन एच थ्री की वजह से कितना जीरो। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना आएगा प्लस टू, यानी इस कॉम्प्लेक्स के ऊपर चार्ज कितना है प्लस टू। तो इसको बैलेंस करने के लिए कितने क्लोराइड आएंगे, दो क्लोराइड, क्योंकि क्लोरीन पर कितना होता है माइनस वन। तो बाहर कितने क्लोराइड रहने चाहिए, बाहर कितने क्लोराइड रहने चाहिए, दो। प्रखर शुक्ला जी, इस बार मेरी गलती, मैं मानता हूं एक क्लिक ज़्यादा हो गया और क्वेश्चन आगे सरक गया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जाना चाहिए वन, वन। चलिए, तो आपके पास यहां पर मिस्टर राज आगे थे, तो चलें अगले क्वेश्चन पर। अजय सिंह यादव जी, हमारा उद्देश्य है सीखना और सीखना, बस। तो यहाँ पर फोकस कीजिए। तो अगला क्वेश्चन है आपके सामने आइसोमेरिज्म टॉपिक से। ये क्वेश्चन देखिए, मैक्सिमम लोगों का सही जाए। बोल रहा है कि कौन इनमें से लिंकेज आइसोमर्स हैं एक दूसरे के, first second third and fourth में से पता लगाएं। फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ में से आपके डन हो गया है लोगों का टाइम इशूड, बिल्कुल बेटा टाइम इशू हो गया है और टाइम आठ सेकंड सात सेकंड बचा है। Done. Karishma Ashok Gupta, three two one and is about to get end, time's up. और मैक्सिमम लोगों का आंसर इस बार करेक्ट आया है फोर्थ, वेरी गुड। चलो रैंकिंग भी देख रहे हैं एक बार, रैंकिंग क्या गई है।
तो रैंकिंग गई है आपकी, नेट ऑलमोस्ट खत्म। एक का आया है रिचार्ज, एक का आया है भाई कमेंट, नेट ऑलमोस्ट खत्म, देवेंद्र खचाने जी का। बेटा दिन भर जो तुम काम करते हो ना नेट से, उसको थोड़ा रोक लगाओ अभी, नहीं तो जवानी बिगड़ जाएगी। देखो इस तरफ फोकस करो, क्योंकि जवानी यहाँ पर वेस्ट हो तो वही तो काम आएगी, है ना। तो कौन आगे निकले? राज आगे निकले, मिस्टर होला अभय राज सिंह। फटाफट इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करता हूँ और आगे बढ़ता हूँ। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि भाई लिंकेज आइसोमर्स कौन होते हैं, लिंकेज आइसोमर्स कौन होंगे? तो लिंकेज आइसोमर्स बाइडेंटेड लिगेंड्स या पॉलीडेंटेड लिगेंड्स होते हैं, वो ही शो कर सकते हैं। और ऐसे बाइडेंटेड लिगेंड्स जिनमें two different side, two different side of lone pair donor है, दो अलग अलग लोन पेयर डोनर हैं, वो लिंकेज आइसोमेरिज्म का काम कर सकते हैं। करिश्मा अशोक गुप्ता, मिस्टर होला कौन है? <laughs> मिस्टर होला पर फोकस मत करो, मिस्टर होला बहुत बड़ी कहानी है और उन्होंने ये नाम क्यों रखा है इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है। तो आप यहाँ पर देखो तो NO2 है आपका, है ना, और यहाँ पर आपके पास क्या है, ONO, यानी NO2 के अंदर तो ये नाइट्रोजन से लिगेंड का काम कर रहा है और ONO के अंदर ये ऑक्सीजन से लिगेंड का काम कर रहा है। तो लिंकेज यानी जो इससे एटम लिंक हो रहा है वो चेंज हो रहा है, तो ये लिंकेज होगा। तो लिंकेज आइसोमर्स में कौन जाएगा? फर्स्ट और थर्ड, यानी fourth option first and third. Maximum लोगों का 15 से 16 लोगों का आंसर इसमें करेक्ट आया था, अभी देखा मैंने। आगे बढ़ते हैं, राज अभी भी आगे। तो अगला क्वेश्चन है आपके सामने, जल्दी से खत्म करना है अब हमको, एंडिंग की तरफ आ रहा है हमारा quiz. Oxidation number of platinum in PtCl3 C2H4 whole minus. Oxidation state पूछा है, लेकिन देखना इसमें भी कुछ ना कुछ लोग गलत कर देंगे, नाम डुबोएंगे। अभी केवल ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है। तो आंसर आ गया लोगों का, 14 करेक्ट आंसर आया यार। फिर भी देखो मेरे कुछ चंद हीरे हैं, चंद नन्हे मुन्ने बालक हैं जिन्होंने आंसर गलत दिया है। 6 2 1 9 लोगों ने अभी भी गलत आंसर दिया है। चलो फोकस करते हैं। थर्ड आंसर आया लोगों का, और हमारा विजेता अभी तक कौन है? हमारा विजेता कौन है?
ओहो, मिस्टर होला लग रहा है इस बार बाजी मार गए हैं और मिस्टर होला कहीं आगे ना निकल जाए राज से। और हाँ बिल्कुल, क्या बात है यार, मिस्टर होला आगे निकल चुके हैं और बहुत बड़ा फेरबदल हो गया है। राज अपनी गद्दी गंवा चुका है जो पिछले ऑलमोस्ट 9 से 10 क्वेश्चन से टिका हुआ था। राज अपनी गद्दी गंवा चुका है। तो देखें बहुत एडवांस, अब तो देखो यार मजा आ रहा है इसमें थोड़ा बहुत, बिल्कुल मजा आ रहा है अब। तो क्वेश्चन पर फोकस करें। क्वेश्चन में the oxidation number of platinum in PtCl3 C2H4 whole minus. तो PtCl3 है, Cl3 है, C2H4 है और इस पूरे पर चार्ज क्या है, नेगेटिव है। तो पहले तो लिगेंड को पहचानो, लिगेंड कौन है, क्लोरीन है, और एक कौन है, CH2 double bond CH2 C2H4। ये लिगेंड का काम कैसे करेगा, इस पाई इलेक्ट्रॉन की वजह से, पाई बॉन्ड की वजह से। Pi bond also counted as a ligand है ना, तो पाई बॉन्ड को भी अगर आप लिगेंड की तरह काम कर रहे हो तो PtCl3 C2H4 whole minus, यानी ये कैसा है, एक न्यूट्रल लिगेंड होता है, न्यूट्रल, न्यूट्रल। तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट X, क्लोरीन होता है नेगेटिव, तो माइनस थ्री गया, तीन क्लोरीन का प्लस जीरो, ओवरऑल चार्ज कितना गया माइनस वन, माइनस थ्री उस तरफ जाएगा तो X कितना आ गया आपका प्लस में टू, प्लस में टू, ठीक है। तो आपके पास थर्ड आंसर करेक्ट जाना चाहिए। बहुत बढ़िया मिस्टर होला, और बेटा राज कोशिश करो, अभी भी टाइम है आपके पास। चलिए तो मिस्टर राज मिस्टर होला में अब लड़ाई चालू हो चुकी है। अगले क्वेश्चन पर देखते हैं, उस लड़ाई को आगे ले जाएं। बिग बॉस जनरेशन है, हम भी हम चाहते हैं लड़े लोग बाग यार। चलो अगला क्वेश्चन, सुमन कुमार जी कैसे पता चलता है? बेटा अगर आपके पास कोई जो कंपाउंड है उसमें कहीं पर भी कोई भी नेगेटिव चार्ज नहीं है, फिर भी वो लोन पे डोनेट कर रहा है, तो वो एक न्यूट्रल लिगेंड होता है। जैसे अमोनिया, H2O, उनके पास लोन पेयर है लेकिन कोई नेगेटिव चार्ज नहीं है, ठीक है। If AgNO3 solution is added in excess to 1m solution of COCl3.XNH3, 1 mole of AgCl is formed. What is the value of X? Hint मैं दे रहा हूं, टारगेट कीजिए आप कि कॉम्प्लेक्स के बाहर कितने क्लोरीन है, कितने क्लोरीन होंगे उतना AgCl मिलेगा, ये हिंट मैं दे रहा हूं। लास्ट क्वेश्चन हमारा आज का, देखें कितने लोगों का करेक्ट जाता है, और थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है बाबू, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है। 3 2 1 खत्म। ये क्वेश्चन ऐसा था जो मैक्सिमम लोगों ने तुक्के में लिया होगा, दिया होगा। 4 लोगों ने आंसर दिया है, है ना, बोला था मैक्सिमम क्वेश्चन है, अरे पता नहीं कितने लोग तो आंसर ही नहीं दे पाए।
कितने लोग तो आंसर ही नहीं दे पाए। प्रखर शुक्ला जी, सिंपल क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन भाई एग्जाम्स में अब आने लगे हैं और ये क्विकली करने वाले क्वेश्चंस हैं। खैर हमारा लास्ट क्वेश्चन था, हमारा आज का विनर तो देख लें हम कौन जा रहा है, फिर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अच्छा क्वेश्चन से आज हम एंड कर रहे हैं। तो मिस्टर होला राज, मिस्टर होला भाई लास्ट पॉइंट पर आके बाजी मार गए हैं। और मिस्टर होला क्या बात है यार, कितना बढ़िया यहाँ पर फेरबदल हुआ है, इतना बढ़िया थ्रिलर मूवी चली है आज तो। मिस्टर होला तो पीछे चल रहे थे और आगे निकल गए मिस्टर होला। क्वेश्चन को मैं सॉल्व कर देता हूं। प्रखर शुक्ला जी गाली गलोच ना करें, यहाँ पर हिंदी हमारी मातृभाषा है, है ना, तो इंग्लिश में गाली करोगे या गालीबाजी भी यहाँ पर करोगे तो कैसे काम चलेगा यार। मैं कैमरा पर हूँ, मेरा मन कर जाएगा देने का तो मैं कैसे दूंगा, है ना। तो यहाँ गाली गलौज मत करो प्लीज़, आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है, एक दूसरे को गलियाओ मत और इस तरफ देखो। चलो तो क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेते हैं, फिर आज की क्विज हमारी ओवर। तो क्या बोला गया है क्वेश्चन में, AgNO3 solution added to excess of 1 M solution of COCl3 dot XNH3, 1 mole of AgCl is formed. Excess में AgNO3 solution है, तो मेरे पास है COCl3, तीन क्लोरीन है, डॉट XNH3। अब आप लोगों को ये पता होगा कि COCl3 को अगर मैं लिखना चाहूंगा तो कोबाल्ट लिखूंगा, क्लोरीन लिखूंगा, क्लोरीन कितने अंदर है मुझे नहीं पता, X times of ammonia ligand का काम करता है, ये सारे के सारे अंदर होंगे, सारे के सारे अंदर होंगे, तो मैं इसको लिख दूं यहां पर NH3X, और बाहर आपके पास कुछ ना कुछ क्लोरीन बचे होंगे, मुझे नहीं पता कितने, लेकिन मुझे ये पता है कि जब मैं इस सॉल्ट को पानी में डालूंगा तो आयोनाइजेबल क्लोरीन एटम्स यही हैं, आयोनाइजेबल क्लोरीन एटम्स वही होंगे जो बाहर होंगे, और आपके पास AgNO3 के साथ अगर मैं COCl3 dot X times of NH3 को मिक्स करूंगा तो जितने क्लोरीन यहां से निकलेंगे उतना ही Ag प्लस रिएक्ट करेगा और उतना ही AgCl बनेगा। तो मैं बोल सकता हूं जितना मोल मुझे AgCl मिल रहा है उतने ही क्लोरीन एटम्स बाहर थे, उतने ही क्लोरीन एटम्स बाहर थे। तो 1 M solution of COCl3, तो आपको एक मोल AgCl मिला है बेटा। इसका मतलब क्या हुआ कि केवल एक क्लोरीन एटम बाहर था, और अगर केवल एक क्लोरीन एटम बाहर था तो कोबाल्ट का आपके पास कोऑर्डिनेशन नंबर जा रहा है 6। 6 होने का मतलब एक क्लोरीन बाहर तो दो क्लोरीन अंदर, यानी ये X क्या होना चाहिए, ये X होना चाहिए 4। कितना जाना चाहिए, 4। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ क्वेश्चन?
अमित कुमार पटना जी, आपने लेट ज्वाइन किया, फ्री इलेवन पोजीशन, वेरी गुड बेटा। चलिए तो आज के विनर को एक बार फिर से हम निहार लें। आज की विनर है हमारे मिस्टर होला। बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, हाँ जी बहुत बढ़िया बेटा। चलिए तो अगली क्विज में हम वापस से आपको मिलेंगे, और जितना हो सके बेटा इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं वापस से एक ही बात बोलता हूँ, इसमें हमारा भला है कि नहीं है ये तो नहीं पता, लेकिन किसी का तो भला हो जाए यार, है ना, किसी का तो भला हो जाए बस। इसलिए हम बार बार आपसे बोलते हैं कि जितना हो सके शेयर कीजिए, क्योंकि इस लेवल की एजुकेशन, मैं वापस से बोलता हूँ, इस लेवल की एजुकेशन और इस लेवल का सपोर्ट आपको कोई नहीं करेगा जितना हम यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक। और Career Point की जो ऐप है उसे आप डाउनलोड कीजिए, आपकी जो भी क्वेरीज है वहाँ पर डालिए। अगर मुझसे कोई क्वेरी है तो मुझे टैग करो, फेसबुक पर भी तो टैग करते हो तो वहाँ पर टैग करो, और टैग करोगे तो मैं जब भी उस क्वेरी को देखूंगा वहाँ पर आंसर करूंगा। तो आपके साथ में सीपी की जो ऐप है उस पर हमेशा कनेक्टेड हो, ठीक है। आदित्य चौधरी जी, नेक्स्ट टाइम जब क्विज स्टार्ट होगा तो आप टाइम से आइएगा ताकि आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पर क्विज स्टार्ट करने का तरीका है, मेंटी डॉट कॉम पर आप जाएं, वेबसाइट का नाम है, और 485137 वहां पर कोड डालें, क्विज स्टार्ट हो जाएगा। चलिए तो मिलता हूं मैं नेक्स्ट टर्न पर। प्रखर शुक्ला, कोई बात नहीं बेटा, मैं नोबल हूं, मैं इतना बुरा नहीं मानता। हर्ष मिश्रा, नेक्स्ट क्विज होगा बेटा, लेकिन संडे के बाद मंडे को होगा नेक्स्ट क्विज, है ना। और मोदी जी ने जैसा कहा है, संडे को संडे को कर्फ्यू लगाना है, जो ये कोरोना बीमारी है इससे घबराना नहीं है और साथ में रहकर एक साथ इसको लड़ना है हमको, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट टाइम पर मिलता हूं मैं आप लोगों से। रात काफ़ी हो चुकी है, आराम करो, दिमाग को रेस्ट दो, और हम वापस मिलते हैं एक वापस से हेक्टिक से क्विज के साथ, जिसमें ब्रेनस्टॉर्मिंग चीज़ें करेंगे, ठीक है। चलो, कोरोना से डरो ना, बिल्कुल, बाय बाय, और भारत माता की जय।